Galaxy app. 25 जनवरी दोपहर 12 बजे एक टेस्ट लाइव की जाएगी। जितने भी स्टूडेंट इस टेस्ट को देंगे, टॉप 8 स्टूडेंट को सेलेक्ट किया जाएगा। और 24 जनवरी को हम first episode of weekly mega quiz competition लेके आ रहे हैं। इस लाइव क्विज को अगर आप देखते हैं और इसमें सही समय से सही जवाब देते हैं तो हम इनसे भी 2 स्टूडेंट को सेलेक्ट करेंगे, यानी कुल 10 स्टूडेंट को सेलेक्ट करके हम खेलेंगे episode 2 of weekly mega quiz competition. तो 24 तारीख को हमारा लाइव क्विज देखें और 25 तारीख को 12 बजे आप डाउनलोड करके टेस्ट दें। धन्यवाद।
Hello students, weekly mega quiz बहुत जल्द आपके साथ आ रहा है Galaxy Classes के यूट्यूब चैनल पर। तो आइए जानते हैं कि आप इस मेगा क्विज में कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। वीकली मेगा क्विज में पार्टिसिपेट करने के लिए सबसे पहले आपको एक छोटा सा टेस्ट देना होगा Galaxy Classes के ऐप के थ्रू, जिसमें से हम सेलेक्ट करेंगे टॉप 8 स्कोरर्स को। तो आइए जानते हैं कि टेस्ट कैसे दिया जाए। सबसे पहले Galaxy Classes की ऐप को अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, लॉगिन या साइन अप करिए। होम पेज पे क्विज के ऑप्शन पे क्लिक करिए and then after general studies के ऑप्शन पे क्लिक करिए। फर्स्ट पॉइंट आपका जो है weekly mega quiz test जनवरी 25। आप स्टार्ट पे क्लिक करिए और टेस्ट देना शुरू कर सकते हैं। इस टेस्ट में टोटल 20 क्वेश्चंस होंगे जिसको आपको 8 मिनट में देना होगा। हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होगा और गलत क्वेश्चन पे निगेटिव मार्किंग भी रहेगी। ये टेस्ट 25 जनवरी को दोपहर 12 बजे से Galaxy Classes के ऐप पर लाइव होगा। इसके साथ ही आने वाले 24 जनवरी को यानी संडे को शाम 7 बजे वीकली मेगा क्विज का एपिसोड 1 Galaxy Classes के यूट्यूब चैनल पर लाइव होगा। आप भी लाइव खेल सकते हैं, क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हैं और जो 2 स्टूडेंट्स लाइव और राइट आंसर्स देंगे उनको हम लकी ड्रॉ के थ्रू नेक्स्ट मेगा क्विज के लिए सेलेक्ट करेंगे। अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करिए। Thank you.
नमस्कार एस्पिरेंट, क्या आप खेलना चाहेंगे वीकली मेगा क्विज, जहां हर सवाल पर दिए जाएंगे 100 रुपये, यानी 5 सवाल आपसे पूछे जाएंगे और एक सवाल सही तो 100 रुपए का इनाम। तो डाउनलोड कर लीजिए गैलेक्सी ऐप। 25 जनवरी दोपहर 12 बजे एक टेस्ट लाइव की जाएगी। जितने भी स्टूडेंट इस टेस्ट को देंगे, टॉप 8 स्टूडेंट को सेलेक्ट किया जाएगा।
और 24 जनवरी को हम first episode of weekly mega quiz competition लेके आ रहे हैं। इस लाइव क्विज को अगर आप देखते हैं और इसमें सही समय से सही जवाब देते हैं तो हम इनसे भी 2 स्टूडेंट को सेलेक्ट करेंगे, यानी कुल 10 स्टूडेंट को सेलेक्ट करके हम खेलेंगे episode 2 of weekly mega quiz competition. तो 24 तारीख को हमारा लाइव क्विज देखें और 25 तारीख को 12 बजे आप डाउनलोड करके टेस्ट दें। धन्यवाद।
Hello students, weekly mega quiz बहुत जल्द आपके साथ आ रहा है Galaxy Classes के यूट्यूब चैनल पर। तो आइए जानते हैं कि आप इस मेगा क्विज में कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। वीकली मेगा क्विज में पार्टिसिपेट करने के लिए सबसे पहले आपको एक छोटा सा टेस्ट देना होगा Galaxy Classes के ऐप के थ्रू, जिसमें से हम सिलेक्ट करेंगे टॉप 8 स्कोरर्स को। तो आइए जानते हैं कि टेस्ट कैसे दिया जाए। सबसे पहले Galaxy Classes की ऐप को अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, लॉगिन या साइन अप करिए। होम पेज पे क्विज के ऑप्शन पे क्लिक करिए and then after general studies के ऑप्शन पे क्लिक करिए। फर्स्ट पॉइंट आपका जो है weekly mega quiz test जनवरी 25, आप स्टार्ट पे क्लिक करिए और टेस्ट देना शुरू कर सकते हैं। इस टेस्ट में टोटल 20 क्वेश्चंस होंगे जिसको आपको 8 मिनट में देना होगा। हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होगा और गलत क्वेश्चन पे निगेटिव मार्किंग भी रहेगी। ये टेस्ट 25 जनवरी को दोपहर 12 बजे से Galaxy Classes के ऐप पर लाइव होगा। इसके साथ ही आने वाले 24 जनवरी को यानी संडे को शाम 7 बजे वीकली मेगा क्विज का एपिसोड 1 Galaxy Classes के यूट्यूब चैनल पर लाइव होगा। आप भी लाइव खेल सकते हैं, क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हैं और जो 2 स्टूडेंट्स लाइव और राइट आंसर्स देंगे उनको हम लकी ड्रॉ के थ्रू नेक्स्ट मेगा क्विज के लिए सेलेक्ट करेंगे। अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करिए। Thank you.
नमस्कार एस्पिरेंट, क्या आप खेलना चाहेंगे वीकली मेगा क्विज, जहां हर सवाल पर दिए जाएंगे 100 रुपये, यानी 5 सवाल आपसे पूछे जाएंगे और एक सवाल सही तो 100 रुपए का इनाम। तो डाउनलोड कर लीजिए गैलेक्सी ऐप। 25 जनवरी दोपहर 12 बजे एक टेस्ट लाइव की जाएगी। जितने भी स्टूडेंट इस टेस्ट को देंगे टॉप 8 स्टूडेंट को सेलेक्ट किया जाएगा। और 24 जनवरी को हम first episode of weekly mega quiz competition लेके आ रहे हैं। इस लाइव क्विज को अगर आप देखते हैं और इसमें सही समय से सही जवाब देते हैं तो हम इनसे भी 2 स्टूडेंट को सेलेक्ट करेंगे, यानी कुल 10 स्टूडेंट को सेलेक्ट करके हम खेलेंगे episode 2 of weekly mega quiz competition. तो 24 तारीख को हमारा लाइव क्विज देखें और 25 तारीख को 12 बजे आप डाउनलोड करके टेस्ट दें। धन्यवाद।
नमस्कार एस्पिरेंट, क्या आप खेल
All is clear? आइए, आप सभी का स्वागत है Galaxy Classes पर के प्लेटफॉर्म पर, और मैं आपसे डिस्कस करूंगा आज बायो का एक chapter, classification of animals and classification of plants. ठीक है, तो इसमें हम देखेंगे क्या क्या चीजें हमें पढ़ना होता है और कैसे पढ़ना होता है। तो आप जल्दी से जुड़िए और अपनी उपस्थिति दर्ज कराइए। Okay, good evening all of you. जय हिंद, जय हिंद, राम राम, सबके अपने तरीके। चलो, Classification of animals and plant, तो जंतु एवं पादप वर्गीकरण। तो इसमें हम सबसे पहले ये देखते हैं कि क्लासिफिकेशन का मतलब क्या होता है और ये क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स की आवश्यकता क्यों हुई। तो हम क्या देखते हैं कि लाखों करोड़ों यहाँ पर स्पीसीज हैं, अलग अलग जानवरों, अलग अलग जानवर हैं, अलग अलग प्लांट्स हैं, कई सारे स्पीसीज अलग अलग हैं। ठीक है, सबकी प्रजातियां अलग अलग है। अब इतने सारे लाखों करोड़ों प्रजातियां जो हैं, इनमें कुछ आपस में कुछ समानता भी है, कुछ एक ही जीनस के हैं, कुछ एक ही स्पीसीज के हैं। तो इससे क्या हुआ कि कुछ कुछ समान मिलने वाले पौधों को एक साथ रखा गया, कुछ समान दिखने वाले, ठीक है, जो समान दिखने वाले जो भी एनिमल्स थे, जो जंतु थे, उसको भी एक तरफ रखा गया। तो वर्गीकरण की आवश्यकता क्यों होती है? ताकि हम उसकी एक विशिष्ट पहचान बना सके। ठीक है, टू आइडेंटिफाई एनिमल्स और to identify a special type of plant. ठीक है, तो एक स्पेशल आइडेंटिफिकेशन देने के लिए, एक विशिष्ट पहचान देने के लिए हम क्या करते हैं, क्लासिफिकेशन करते हैं। तो क्लासिफिकेशन को हम समझने के लिए सबसे पहले हम किसको समझते हैं, टैक्सोनॉमी को समझते हैं।
तो आइए हम सबसे पहले ये समझते हैं कि what is taxonomy. Taxonomy क्या होता है, तो आप इसको बोल सकते हो branch of science which deals with या branch of biology which deals with classification of animals and plants. ठीक है, इसके साथ साथ क्या होता है, taxonomy is a branch of science which deals with identification, nomenclature and classification of plants and animal. आप बोल सकते हो कि किसी भी जंतु की पहचान करना, उसका नामकरण करना और उसका वर्गीकरण करना। किसी भी जंतु या किसी भी पौधे का पहचान करना और क्या करना, नामकरण करना और वर्गीकरण करना ही क्या कहलाता है, वर्गीकी कहलाता है, टैक्सोनॉमी कहलाता है। तो टैक्सोनॉमी जो है इसके तीन टूल्स समझ में आ रहे हैं कि ये टैक्सोनॉमी को हम तीन टूल्स के द्वारा समझा जा सकता है इसे। ठीक है, या फिर बोलने के लिए एक लैंग्वेज में हम बोल सकते हैं कि टैक्सोनॉमी have three tools. ठीक है, इसके तीन औजार हैं इसको समझने के लिए। ठीक है, मतलब ये औजार वो मत समझना कि जो उसमें हथौड़ी और छेनी ये सब टाइप का औजार नहीं है। ये नॉर्मली हम इसको बोल सकते हैं, एक बोलने का एक लैंग्वेज होता है। There are three tools of taxonomy by which we can understand taxonomy. तो पहली चीज हमें क्या देखना है कि एक विशिष्ट पहचान। कभी भी क्या होता है, कोई भी एक प्लांट हो या एनिमल हो, उसकी पहचान की जाती है। ठीक है, कि सबसे पहले हम ये देखते हैं कि वो एक पौधा है या फिर जंतु है, तो एक पहचान हो गई, या कोई बैक्टीरिया है या फिर कोई वायरस है या फिर कोई, ठीक है, कवक है, तो एक पहचान तो बहुत बनती है। उसके बाद हम देखते हैं नोमेनक्लेचर, नामकरण की आवश्यकता होती है, तो हम उस चीज का नाम रख देते हैं। और लास्ट में फिर किसकी जरूरत हो जाती है, क्लासिफिकेशन की आवश्यकता हो जाती है। तो बच्चों ध्यान रखना है इसमें कि आपको ये समझना है कि टैक्सोनॉमी क्या होती है, इसको पहले हम समझेंगे। तो टैक्सोनॉमी क्या है, तो मैंने आपको बताया taxonomy is a branch of biology which deals with identification, nomenclature and classification of animals and plants. ठीक है, तो क्या होता है कि जब हम किसी भी जंतु या पौधे का पहचान करते हैं, नामकरण करते हैं और उसका वर्गीकरण करते हैं, तो इन तीनों चीजों को एक साथ हम क्या बोलते हैं, टैक्सोनॉमी। और इस टैक्सोनॉमी की शुरुआत किन्होंने की, तो आप बोलेंगे फादर ऑफ टैक्सोनॉमी, इसके जनक कौन है, किन्होंने इसकी शुरुआत की, तो याद रखना है कैरोलस लीनियस। ठीक है, याद रखना है Carolus Linnaeus, father of taxonomy. अक्सर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कैरोलस लीनियस।
ठीक है, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी इन्हीं को कहा जाता है। अब यहां हम देखते हैं, अब देखो इसको और भी आसान तरीके से यदि समझना हो तो आप देखते हो कि घर में क्या होता है कि कोई भी बच्चे का जन्म होता है तो क्या होता है, बधाई उसी हिसाब से हो जाती है कि बधाई हो लड़की हुई है या बधाई हो लड़का हुआ है। तो क्या हो रहा है कि सबसे पहले कोई नया जीव है, एक नया जीव है, एक बच्चा भी क्या है, एक नया जीव है। तो वहां हम देखते हैं उसको इससे कोरिलेट करके कैसे हम समझेंगे कि हम देखते हैं कोई भी नया जीव, मान लो एक बच्चा हुआ तो उसको हम क्या कहते हैं, एक पहचान होती है उसकी कि वो लड़का है या लड़की है, सबसे पहली पहचान हो गई। उसके बाद क्या होता है कि फिर जितने भी घर के होते हैं, फूफा मौसा ये सब सब पहुंच जाते हैं, आपस में लड़ने भी लगते हैं चाचा वगैरह कि मैं नाम रखूंगा, कोई बोलता है मैं नाम रखूंगा। तो क्या होता है, पहचान के बाद एक नामाकरण शुरू हो जाता है, है ना। और उसके बाद क्या होता है कि फिर ये बुलाया जाता है कि भाई इसकी कुंडली भी बनाने के लिए किसी को बुला लो ताकि वो कुंडली भी बन जाए, तो जिससे ये पता चल जाए कि किस गोत्र, किस नक्षत्र और किस किस तरीके से इसका मतलब एक पूरा का पूरा एक जन्म कुंडली बन जाती है। तो आप क्या देख रहे हो, वैसे ही हम कोई भी नया जीव हमें मिलता है तो उसकी पहचान की जाती है कि वो एक प्लांट है या फिर एनिमल है। और उसके बाद क्या किया जाएगा, उसका एक नाम रख दिया जाएगा। जिस भौगोलिक स्थिति से होगा, जो भी ज्योग्राफिकल कंडीशन होगा उसके अकॉर्डिंग उसका नाम रख देंगे, या फिर किसी वैज्ञानिक के नाम पर उसका एक नाम रख दिया जाता है। और फिर उससे मिलते जुलते जितने भी पौधे होते हैं उसकी फैमिली क्या होगी, उसका ऑर्डर क्या होगा, उसी के अकॉर्डिंग क्या होगा, उसका क्लासिफिकेशन कर दिया जाएगा। उसका पूरा का पूरा आप बोल सकते हो कि जन्म कुंडली जैसे निकाली जाती है बच्चों की, वैसे ही पूरी की पूरी उसकी डिटेल तैयार कर दी गई। तो पूरा का पूरा किसी प्लांट के बारे में एक डिटेल आपको किसमें मिल जाएगा, उसके क्लासिफिकेशन से ही पता चल पाएगा, उसकी टैक्सोनॉमी पढ़ने से ही पता चल जाएगा। ठीक है, चलिए और कोई डाउट? तो अभी आपको यही पता चला। हाँ, ये एजुकेशन कुमार को यही नहीं पता चल रहा है क्या टॉपिक है, चलो कोई बात नहीं। इसमें हम देखते हैं कि ये टैक्सोनॉमी के तीन टूल्स, टैक्सोनॉमी को समझने के लिए आपको आइडेंटिफिकेशन, नोमेनक्लेचर और क्लासिफिकेशन, ये ध्यान रखना है कि इन्हीं तीनों चीजों से हम इसको क्लासिफिकेशन को समझ सकते हैं। ठीक है, इन तीनों चीजों को समझते हुए अब यहां से ये बात आती है कि कैरोलस लीनियस ने ऐसा क्या काम किया, तो इन्होंने ही टैक्सोनॉमी और इन्होंने ही क्लासिफिकेशन दिया। ठीक है, अब यदि हम बात करते हैं कि क्लासिफिकेशन की शुरुआत कैसे की इन्होंने, तो इन्होंने क्या किया, क्लासिफिकेशन के लिए सबसे पहले इन्होंने टू किंगडम क्लासिफिकेशन दिया कैरोलस लीनियस ने। इन्होंने बोला कि जितने भी प्रकार के सजीव हैं इस धरती पर उसको दो भाग में बांट दो। एक प्रकाश संश्लेषण करते हैं तो उसको प्लांट में हम रख देते हैं, और जो एनिमल की तरह बिहेव करते हैं तो उसको हम क्या करेंगे कि उसको एनिमेलिया में बोल देंगे। तो प्लांट को प्लांटी में रखा गया और एनिमल को एनिमेलिया में रख दिया गया। तो यहां से हम ये बोलते हैं कि जब हम क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो classification वर्गीकरण की सबसे बड़ी इकाई क्या होती है, ये क्वेश्चन भी आ जाता है। बिगेस्ट यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन, सबसे बड़ी इकाई, तो हम बोलते हैं क्या है, किंगडम है, जगत। और स्मॉलेस्ट यूनिट क्या है, सबसे छोटी इकाई क्या है, तो आप बोलते हो ये है स्पीसीज, ये है जाति। ठीक है, आगे हम देखेंगे क्लासिफिकेशन को कितने इकाइयों में बांटा गया है, कितने यूनिट्स में बांटा गया है, तो इससे आपका और भी क्लियर हो जाएगा। अब यहां से कैरोलस लीनियस ने बोला कि सबसे बड़ी इकाई यही किंगडम होती है, तो किंगडम के अकॉर्डिंग हम इसको क्या करेंगे कि अलग अलग क्लासिफिकेशन कर देते हैं। तो सबसे पहले जो शुरुआत हुई वो ये हुई कि टू किंगडम क्लासिफिकेशन की शुरुआत हुई। अब देखो सवाल इसमें जो बनता है उस पर ध्यान देना है कि सवाल क्या बन सकता है। तो सवाल ये बन सकता है कि द्वि जगत वर्गीकरण, टू किंगडम क्लासिफिकेशन, द्वि जगत वर्गीकरण किसके द्वारा किया गया। तो टू किंगडम क्लासिफिकेशन, यहां पर मैं नाम लिख रहा हूं, नाम याद आ गया, कैरोलस लीनियस ने, ठीक है, जो कि वहां भी लिखा हुआ है। टैक्सोनॉमी के फादर इन्हीं को कहा जाता है, और फादर ऑफ क्लासिफिकेशन भी यदि आपसे पूछा जाए तो कैरोलस लीनियस को ही कहा जाएगा। तो वर्गीकरण की शुरुआत भी कैरोलस लीनियस ने ही की। वर्गीकृत करना मतलब एक पौधों का वर्ग हो जाएगा और दूसरा वर्ग जो होगा वो क्या होगा, एनिमल का हो जाएगा। तो इन्होंने टू किंगडम क्लासिफिकेशन किया और एक का नाम रख दिया प्लांटी और दूसरा का नाम रख दिया एनिमेलिया। तो जितने भी जंतु थे वो एनिमेलिया के अंदर आ गए और जितने भी पौधे थे वो प्लांटी के अंदर आ गए। तो टू किंगडम क्लासिफिकेशन जो कि किन्होंने दिया है, कैरोलस लीनियस ने दिया है। इसके बाद जरूरत यह महसूस हुई कि प्रोटोजोआ का कोई जगह नहीं बन रहा था, और जब प्रोटोजोआ का जगह नहीं बन रहा था, क्या है सालेंद्र सर, इसे यूके में ही नहीं समझा मैं, यूके में पहले दिया था, कैरोलस लीनियस ने सबसे पहले दिया था। तो टू किंगडम क्लासिफिकेशन, तो क्वेश्चन यहां से यह बन सकता है कि टू किंगडम क्लासिफिकेशन, ठीक है, किसने दिया या वर्गीकरण की शुरुआत किसने की, तो कैरोलस लीनियस, इसका आंसर हो जाएगा। लेकिन हम क्या देख रहे हैं कि अब और भी जो जीव हैं, बैक्टीरिया को हम कहां रखेंगे, कोई स्थान नहीं यहाँ पर। फंगस को किसमें रखेंगे, कवक का कोई स्थान नहीं इसमें।
एल्गी को तो चलो प्लांट के अंदर हम रख देंगे, क्योंकि वो भी क्लोरोफिल उसमें भी होता है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया करते हैं, तो जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया करते हैं तो उसको प्लांट में रख दिया गया। लेकिन बाकी बैक्टीरिया, फंगस ये सब तो प्रकाश संश्लेषण नहीं करते, तो उसके लिए अलग किंगडम बनाना पड़ेगा, उसका साम्राज्य अलग बनाना पड़ेगा। तो इसके बाद जरूरत आई किसकी? थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन की। तो तीन जगत वर्गीकरण की जरूरत तब आई जब यहां पर प्रोटोजोआ की भी खोज हो गई, और प्रोटोजोआ की खोज होने के बाद किसी प्रकार का कोई किंगडम नहीं था। ठीक है, तो थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन जो कि अर्नेस्ट हैकल ने दिया, या फिर सिर्फ हैकल भी याद रखेंगे, अर्नेस्ट हैकल ने। इन्होंने बोला कि भाई अभी दो में पूरा का पूरा नहीं आ पाएगा, सारे के सारे जीव दो किंगडम क्लासिफिकेशन में नहीं आएंगे, इसलिए जरूरत है किसकी? प्रोटिस्टा की जरूरत है। और प्रोटिस्टा में यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स, यूनिसेलुलर प्रोटोजोआ का हम अध्ययन करेंगे, और खास करके यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक जीवों का अध्ययन करेंगे, ये कहा इन्होंने। और इसके बाद इसमें आ गया प्लांटी भी और एनिमेलिया भी। इन्होंने बोला कि कैरोलस लीनियस ने जो दिया है उसको तो रहने दो, इन्होंने ठीक दिया, प्लांटी और एनिमेलिया इन्होंने क्लासिफिकेशन तो ठीक किया है। एक इसमें एक और मैं साम्राज्य जोड़ देता हूं थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन में, और इन्होंने क्या जोड़ दिया? प्रोटिस्टा को जोड़ दिया। तो अब यहां से क्या सवाल बन सकता है? ये सवाल बन सकता है थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन में प्लांटी और एनिमेलिया के साथ और क्या जोड़ा गया था? तो क्या जोड़ा गया था? <clears throat> Protista, ठीक है, ये जोड़ा गया। लेकिन कोपलैंड नाम के एक साइंटिस्ट आए, उनका ये कहना था कि अभी भी पूरा का पूरा ये क्लासिफिकेशन अभी क्लियर नहीं हुआ। टू किंगडम जो है ये तो काफी पुराना हो गया, इसमें एक नई चीज और जुड़ गई प्रोटिस्टा। इन्होंने बोला कि फिर बैक्टीरिया को स्थान कहां दोगे, अभी तक तो बैक्टीरिया इसमें इंक्लूड है ही नहीं, जबकि हम देख रहे हैं कि जितने भी तरह के जीव हैं पूरे पृथ्वी पर उसमें एक बैक्टीरिया भी होता है, तो बैक्टीरिया के लिए जगह बनाओ। तो इस फिर बैक्टीरिया के लिए जगह बनाई गई और इसकी जरूरत महसूस हुई किसकी? फोर किंगडम क्लासिफिकेशन की। मतलब जितने भी तरह के जीव थे उनको चार किंगडम में बांट दिया गया।
मोनेरा। मोनेरा के अंदर हम किसका अध्ययन करते हैं? जीवाणुओं का, है ना। इसके बाद इन्होंने बोला कि प्रोटिस्टा को कर दो क्या, प्रोटोक्टिस्टा। इन्होंने सिर्फ नाम चेंज कर दिया, प्रोटिस्टा ही है, मतलब जिसमें हम प्रोटोजोआ का अध्ययन करते हैं, अमीबा पैरामीशियम का अध्ययन करते हैं, तो ये इसमें आ गया। और इन्होंने बोला कि बाकी तो बिल्कुल सही ही है, तो बाकी चीजों को इन्होंने सेम रहने दिया। और इन्होंने बोला कि अब जो है जरूरत महसूस होती है किसकी, फोर किंगडम क्लासिफिकेशन की। लेकिन 1969 की बात, 1969 में क्या हुआ कि जो RH Whittaker थे उन्होंने बोला कि अभी तक ये पूरा का पूरा क्लासिफिकेशन कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी भी क्या है इसमें जरूरत महसूस हो रही है और अभी भी इसमें फंगस का कोई जगह नहीं बन पा रहा है। तो हम कवक के लिए जगह यहां बनाते हैं और अब कवक भी इसमें जुड़ जाएगा तो 5 किंगडम क्लासिफिकेशन तैयार हो जाएगा। ये जो 4 किंगडम क्लासिफिकेशन था वो कोपलैंड का दिया हुआ था, तो याद रखना है कि ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लेकिन उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बन रहा है ये वाला 5 किंगडम क्लासिफिकेशन, 5 जगत वर्गीकरण। अक्सर ये सवाल पूछा जाता है कि 5 जगत वर्गीकरण किसने दिया, तो याद रखना है RH Whittaker ने दिया। ठीक है, RH Whittaker, 5 जगत वर्गीकरण RH Whittaker ने दिया। तो इन्होंने कौन कौन सा किंगडम तैयार किया, तो हम बोलेंगे पहला तो इन्होंने मोनेरा को एज it is रहने दिया, बोला मोनेरा रहने दो जिसमें जीवाणुओं का अध्ययन करते हैं। इन्होंने बोला इसके बाद प्रोटिस्टा कर दो, प्रोटोक्टिस्टा कुछ बड़ा ही नाम लगता है जबकि जीव छोटे हैं इसके। फिर उसके बाद क्या करो, फंजाई को जोड़ दो, कवक भी जुड़ गया, है ना। उसके बाद क्या हुआ, प्लांट भी जुड़ गया, प्लांट तो था ही पहले से, और एनिमेलिया। ठीक है, इससे भी यदि लेटेस्ट आप पढ़ोगे तो उसमें वूज और फॉक्स, इन्होंने इसको 3 भाग में बांट दिया है, आर्किया, यूबैक्टीरिया और यूकैरियोट्स। ठीक है, इन्होंने 3 भाग में बांट दिया, मतलब बैक्टीरिया को ही 2 भाग में बांट दिया, एक यूकैरिया है ना और कुछ यूबैक्टीरिया, और उसके बाद आर्किया, यूबैक्टीरिया और फिर यूकैरियोट्स। तो अभी लेटेस्ट वाला यदि आप देखते हो तो उसमें 3 डोमेन क्लासिफिकेशन है। ठीक, तो उसको आपके syllabus में इंक्लूड नहीं किया गया है, आपके syllabus में सिर्फ और सिर्फ इंक्लूड है तो यही है 5 किंगडम क्लासिफिकेशन तक इंक्लूड है। 3 डोमेन क्लासिफिकेशन आज तक आपके syllabus में ऐड नहीं किया गया है, तो हम वूज और फॉक्स के बारे में हम नहीं पढ़ेंगे, हम ये देखेंगे। ठीक है, चलिए, किसने दिया था 4 किंगडम क्लासिफिकेशन? कोपलैंड। ठीक है, कोपलैंड का नाम आता है इसमें, 4 किंगडम क्लासिफिकेशन। और 5 किंगडम क्लासिफिकेशन RH Whittaker. तो आप बोल सकते हो कि धरती पर जितने भी तरह के जीव हैं उनको 5 किंगडम क्लासिफिकेशन में बांट दिया गया। और ये 5 किंगडम कौन कौन से हैं? ये अलग अलग साम्राज्य हैं। मोनेरा साम्राज्य में हम किसका अध्ययन करते हैं? तो आप बोल सकते हो मोनेरा किंगडम में हम बैक्टीरिया का अध्ययन करते हैं। वहीं हम यदि पूछा जाए कि अमीबा पैरामीशियम का अध्ययन आप किसमें करते हैं, तो आप बता सकते हो प्रोटिस्टा में हम अध्ययन करते हैं। वहीं आपसे पूछा जाए जितने भी तरह के फफूंदी हैं, कवक हैं, उसका अध्ययन आप किसमें करते हैं, तो फंजाई उसके लिए अलग किंगडम हो गया। और जितने भी तरह के पौधे हैं उसका प्लांटी में अध्ययन करते हैं। और जितने भी तरह के एनिमल्स हैं उसका एनिमेलिया में अध्ययन करते हैं। आपके दिमाग में ये भी चल रहा होगा कि फिर वायरस का अध्ययन हम कहाँ करते हैं। अब जब वायरस कोई जीव है ही नहीं, जब उसको हम जीव मानते ही नहीं, उसको हम सेल ही नहीं मानते, तो हम उसको अलग से क्लासिफिकेशन में नहीं रखेंगे इसमें। तो वायरस को किसी भी क्लासिफिकेशन में इसलिए इंक्लूड नहीं किया गया क्योंकि ये एक प्रकार का जीव नहीं है। हमारे शरीर के यदि बाहर होता है तो ये मृत अवस्था में होता है, और हमारे शरीर के अंदर चला जाए तो ये जीवित अवस्था में होता है। तो विषाणुओं को हम लोग क्या बोलते हैं? सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी, connecting link between living and non living, connecting link between living and non living. तो ये ध्यान रखना है। इसको चाहो तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, और यहां तक कुछ डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। चलो नोट कर लिया, कोई बात नहीं। ये नाम याद रखना कि शुरुआत किसने की, टू किंगडम क्लासिफिकेशन से शुरुआत हुई कैरोलस लीनियस ने। और ये याद रखना कि 5 किंगडम क्लासिफिकेशन, क्योंकि ये एग्जाम में आया हुआ है पहले भी, और यही दोनों सबसे ज्यादा बार पूछे गए हैं। ठीक है, हो सकता है यदि 3 किंगडम आ जाए तो एक अलग क्वेश्चन हो जाएगा, न्यू क्वेश्चन हो जाएगा, लेकिन ज्यादातर बार आप देखोगे एग्जाम्स में ये दोनों क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, 2 किंगडम वाला और 5 किंगडम वाला, विटेकर वाला। तो ये याद रखना है।
एक इस तरह का क्वेश्चन यहां से अभी बनेगा और इस तरह के क्वेश्चंस को बनाने के लिए हमें क्या पढ़ना है, तो आप देखिए इसमें कि अभी आपसे इस तरह का एक क्वेश्चन आ जाएगा कि फाइलम दिया हुआ रहेगा, वही हम देखेंगे, इधर जीनस दे देगा, नेक्स्ट आपको स्पीसीज दे देगा और यहां पर ऑर्डर लिख देगा। यही हम देखेंगे तो पहले ऑर्डर लिख देगा, है ना, फिर इसमें जीनस, then यहां पर फैमिली और यहां पर फाइलम लिख देगा। वही हम देखेंगे इसमें फैमिली, जीनस, स्पीसीज और ऑर्डर, यहां लिख देगा क्लास, ऑर्डर, फैमिली, स्पीसीज। ठीक है, अब इस तरह का क्वेश्चन देने के बाद आपसे ये पूछ लेता है कि which one of the following is present in a correct order of classification. वर्गीकरण के क्रम में कौन सा क्रम सही है? ठीक है, वर्गीकरण के अनुसार कौन सा निम्नलिखित क्रम सही है, तो इनमें से कौन सा क्रम सही है? वर्गीकरण के क्रम के अनुसार कौन सा क्रम सही है? जल्दी से आंसर करो, देखते हैं किसका सही होता है।
अरे डी ऑप्शन लिख रहे हैं लोग, बिल्कुल सही। तो इसके लिए क्या करना होता है कि सिर्फ आपको ध्यान रखना होता है कि जब क्लासिफिकेशन को हम अलग अलग इकाइयों में बांटते हैं तो इसके लिए एक ट्रिक याद रखते हैं, KDCOFGS। ठीक है, यहां पर K का मतलब होता है क्या, किंगडम, D का मतलब डिवीजन, C का मतलब क्लास, O का मतलब order, F for family, G for genus और S for species. तो इसी क्रम में जब भी होता है क्लासिफिकेशन तो इसी क्रम में होता है। तो यहां पर हम देखेंगे कि क्लासिफिकेशन को अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग यूनिट में बांट दिया गया। जैसे पहला जो इसका यूनिट है वो है किंगडम, और किंगडम यहाँ पे मैंने बोला भी था कि क्या है, ये क्लासिफिकेशन की बिगेस्ट यूनिट है। और स्मॉलेस्ट यूनिट कौन सी है, सबसे छोटी इकाई जो है वो कौन सी है, स्पीसीज है। तो हम देख रहे हैं यहाँ पर एस फॉर स्पीसीज होगा। तो सबसे पहले हम लिखते हैं तो किंगडम लिखते हैं। तो ये वाला कैसे सॉल्व होगा, तो इसको जो समझ लेंगे वो भी सॉल्व हो जाएगा। डी फॉर क्या हो गया, डिवीजन, एफ फॉर जो है फाइलम। तो डिवीजन जो आता है वो किसके लिए हमेशा आता है, ये प्लांट के लिए, और प्लांट को छोड़कर बाकी जो भी है उसके लिए क्या आता है, ये फाइलम आता है, या फिर जिसको हम संघ भी बोलते हैं, है ना, फाइलम। ये जब भी आएगा तो ये किसके लिए, एनिमल्स के लिए। तो यदि कोई एनिमल होगा तो फाइलम उसके लिए लिखा जाएगा, यदि कोई प्लांट होगा तो उसके लिए क्या, डिवीजन लिखा जाएगा। फिर हम देखते हैं सी है यहां पर, सी स्टैंड्स फॉर क्या, क्लास, वर्ग। सी के बाद क्या है, ऑर्डर, तो ऑर्डर लिखेंगे हम, क्रम। फिर हम देखते हैं एफ फॉर क्या हो गया, फैमिली या फिर कुल, परिवार। जी फॉर क्या हो गया, जीनस, वंश। और लास्ट में एस फॉर क्या लिखते हैं, स्पीसीज, जाति। तो आप देख रहे हो क्लासिफिकेशन को इन छोटी छोटी इकाइयों में बांट दिया गया है। इन छोटी छोटी इकाइयों में बांटने के बाद हम क्या देखते हैं कि सबसे बड़ी इकाई जो है वो क्या है, किंगडम है, और सबसे छोटी इकाई क्या है, स्पीसीज है। तो बहुत सारी स्पीसीज जब मिलती हैं तो वो किसका निर्माण करती हैं, जीनस का। एक जीनस में काफी सारी स्पीसीज होती हैं, इसको एक साथ हम एक जीनस में रखते हैं। बहुत सारे जीनस जब मिलते हों ठीक है। तो वो क्या करते हैं, एक फैमिली को क्रिएट कर देते हैं। बहुत सारी फैमिली मिलकर क्या होता है, एक ऑर्डर को क्रिएट कर देते हैं। काफी सारे ऑर्डर मिले तो क्लास बनता है, और क्लास बहुत सारे मिले तो फाइलम बनता है, ठीक है। और प्लांट के केस में यही डिवीजन कहलाता है। और किंगडम जो है, हम बोल सकते हैं कि ये पूरे फाइलम के समूह को या डिवीजन के समूह को हम किंगडम बोलते हैं। जैसे एनिमल एक किंगडम है, प्लांट एक किंगडम है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, फिर उसी में डिवीजन होते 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 हमें लास्ट में क्या पता चल जाता है, उसकी यूनिकनेस, एक खासियत पता चल जाती है कि वो किस वंश से, किस जीनस से और किस जाति से जुड़ा हुआ है। और जब भी हम वैज्ञानिक नाम लिखते हैं तो क्लासिफिकेशन की किन दो इकाइयों का उपयोग करते हैं। तो जब भी आप वैज्ञानिक नाम लिखते हो तो उसमें आप देखते हो दो नाम होते हैं, और वैज्ञानिक नाम लिखने के लिए क्या होता है, एक तरीका होता है जिसको हम बोलते हैं बाइनोमियल नोमेनक्लेचर। बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, दो ही नाम पद्धति। इसी के द्वारा हम क्या करते हैं, हमेशा वैज्ञानिक नाम लिखते हैं, जिसमें दो नामों का सहारा लिया जाता है, जीनस और species. So scientific name is written with the help of genus and species on the basis of binomial nomenclature, and binomial nomenclature is given in the book of Carolus Linnaeus, that is Species Plantarum. एक ऐसी किताब स्पीसीज प्लांटेरम जिसमें बाइनोमियल नोमेनक्लेचर एक पद्धति का वर्णन किया गया है, और इसी स्पीसीज प्लांटेरम किताब से ये बाइनोमियल नोमेनक्लेचर लेने के बाद वैज्ञानिक नाम लिखे जाते हैं। तो अक्सर ये भी सवाल आता है कि ये जो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर है या वैज्ञानिक नाम लिखने की जो पद्धति है ये कहाँ से ली गई है, किस पुस्तक से ली गई है, ठीक है, या इसकी शुरुआत किसने की। तो कैरोलस लीनियस। यहाँ जब भी नाम आएगा तो एक ही व्यक्ति का नाम आता है इन सब चीजों में, उसका उनका नाम है क्या, कैरोलस लीनियस। तो फादर ऑफ क्लासिफिकेशन भी आपसे पूछा जाए, वर्गीकरण के जनक किन्हें कहा गया है, तो कैरोलस लीनियस को, है ना। तो इस हिसाब से आप देखोगे अभी यहाँ पर यही मैंने पूछा था आपसे। तो पहला हम चेक करेंगे तो फाइलम के बाद जीनस, चलो ठीक है, स्पीसीज इससे छोटा ये भी ठीक है, लेकिन ऑर्डर को कहाँ आना था, तो आप देख रहे हो ऑर्डर जो है वो हमेशा जीनस और स्पीसीज के पहले आता है, तो गलती यहां हो गई। फिर हम देखते हैं इसमें ऑर्डर, जीनस, फैमिली, यही गलती हो गई, आगे जाने की देखने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि फैमिली जब भी आएगा तो क्या होगा, ऑर्डर के बाद आना था। उसके बाद हम देखते हैं फैमिली, जीनस, स्पीसीज, ऑर्डर, फिर यहां गलती हो गई, है ना। तो यहां पर हम देखते हैं तो क्लास, ऑर्डर, ठीक है, फैमिली और जीनस नहीं है कोई बात नहीं, लेकिन इससे छोटा ही होना चाहिए आगे। तो फैमिली के बाद स्पीसीज है, जीनस नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन ये वाला क्रम जो होगा वो क्या होगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये याद रहेगा KDCOFGS। तो इसमें क्या होगा कि इससे आप ये लिख सकते हो, जब भी इस तरह का क्वेश्चन होगा तो कहीं ये गलती होने की संभावना ही नहीं है। अब इसी में हम देखते हैं सब फाइलम भी होता है, सब क्लास भी होता है, तो सब ऑर्डर भी होगा। तो ये सब ऑर्डर होगा तो ऑर्डर के नीचे आ जाएगा, सब क्लास होगा तो क्लास के नीचे आ जाएगा, सब फैमिली होगी तो फैमिली के नीचे आ जाएगा। कई बार कई किताबों में सब क्लास भी लिखा रहता है।
तो यहां तक सभी चीजें सही हैं, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। फिर से हम क्रेडिट किसको देंगे? कैरोलस लीनियस को, इन्हीं का नाम आ रहा है। द्विनाम पद्धति बाइनोमियल नोमेनक्लेचर भी किसने दिया? ये कैरोलस लीनियस ने ही दिया, है ना, कैरोलस लीनियस ने ही दिया। तो इस बाइनोमियल नोमेनक्लेचर के द्वारा हम लिखते क्या हैं, कहाँ इसका यूज करते हैं? तो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर का जो यूज होता है वो यूज होता है कहाँ? ये साइंटिफिक नेम लिखने में। वैज्ञानिक नाम जब किसी भी हम पेड़ या पौधे का या फिर किसी भी जंतु का लिखते हैं तो इससे क्या होता है, उसकी यूनिक एक पहचान हो जाती है। अब देखो लोकल लैंग्वेज में उसका नाम कुछ और होता है, जैसे कई अब देशों में इंग्लिश नहीं बोली जाती, अब इंग्लिश नहीं बोली जाती, हो सकता है वहां पे टाइगर को कुछ और ही बोला जाता हो, मेढक बोला जाता हो, है ना, मेढक को हो सकता है कहीं सांप बोला जाता हो उनके लोकल लैंग्वेज में। लेकिन जब भी हम मेढक को राना टाइगरीना बोलेंगे तो इसका मतलब वो मेढक ही होगा पूरे वर्ल्ड में। तो लैटिन वर्ड कैरोलस लीनियस ने एक लैटिन लैंग्वेज का यूज किया जो कि बहुत कम ही जगहों पर यह भाषा बोली जाती थी। उन्होंने बोला कि इसके यदि हम वर्ड लेंगे तो इसमें क्या होगा कि यूनिकनेस बना हुआ रहेगा, इसकी एक विशिष्ट नाम, एक विशिष्ट पहचान बनी हुई रहेगी। तो इन्होंने ज्यादातर लैटिन वर्ड का यूज किया और कुछ कुछ बाद में ग्रीक वर्ड, इंग्लिश वर्ड भी फिर बाद में जुड़ते गए। तो इन्होंने पहले शुरुआत जब की तो लैटिन वर्ड का शुरुआत किया और लैटिन वर्ड से इन्होंने लिखने की शुरुआत की क्या, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर। इन्होंने बोला कि हम साइंटिफिक नाम लिखना शुरू कर देते हैं इससे, और इससे क्या होगा, किसी भी पेड़ पौधे या किसी भी जंतु की एक विशिष्ट पहचान बन जाएगी कि उस नाम से उस पेड़ पौधों के बारे में हम आसानी से पता कर पाएंगे। जैसे हम देखते हैं मॉडर्न मैन की हम बात करते हैं कि जो आधुनिक मानव होता है, आधुनिक मानव का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? तो आप देखेंगे मॉडर्न मैन, आधुनिक मानव का वैज्ञानिक नाम होमो सैपियंस।
होमोसेपियंस। तो ये नाम जो है इंग्लिश में भी और हिंदी में भी एक ही जैसे लिखे जाएंगे, इसकी कोई हिंदी तो होगी नहीं, तो ध्यान रखना है कि होमोसेपियंस ये वाला नाम ही याद रखना है, ठीक है। कई लोगों को ये होता है कि हिंदी में भी लिखें, तो हिंदी में भी क्या है कि इसमें होमोसेपियंस ये आपको पढ़ना ही पड़ेगा और लिखना ही पड़ेगा, तो इसी तरीके से आएगा, होमोसेपियंस ही आपको लिखना पड़ेगा। तो यहां पर हम देखते हैं ये जो मॉडर्न मैन का वैज्ञानिक नाम, जो आधुनिक मानव का जो वैज्ञानिक नाम लिखा गया होमोसेपियंस, पुराने जो मानव थे उनका नाम था होमो हिबैलिस भी था, ऑस्ट्रेलियोपिथिकस भी था। तो इस तरह के नाम जो है वो प्राचीन मानव के थे। लेकिन जब हम आधुनिक मानव की बात करते हैं जिसमें हम लोग आते हैं, जिसमें सबसे ज्यादा सुपीरियर ब्रेन दिया गया है, फिर भी अलग बात है यूटिलाइज नहीं करते हैं, है ना। जेपीएस के माध्यम से लोगों का घर ढूंढते हैं, लेकिन अपने दिमाग का इस्तेमाल नहीं करते, जबकि हम वहां पर 2-3 बार गए हुए होते हैं। तो ये तो मॉडर्न मैन की कहानी है। तो मॉडर्न मैन जो है ये आपको होमोसेपियंस के नाम से जाना जाता है। मतलब यदि वैज्ञानिक नाम पूछा जाए तो आप बोलेंगे होमोसेपियंस। तो यहां पर बात क्या है आपको समझना कि यहां पर होमो जो है वो क्या है। तो ये क्या है कि क्लासिफिकेशन की दो यूनिट से ही हमेशा लिखा जाता है वैज्ञानिक नाम। पहला नाम जो होता है हमेशा वो क्या होता है, जीनस होता है, और दूसरा नाम जो होता है वो जाति का नाम होता है। तो पहला नाम वंश का और दूसरा नाम जाति का। तो जीनस होमो हो गया और इसमें सेपियंस जो है वो क्या हो गया, स्पीसीज हो गया। जैसे मैंने बोला कि जो पुराने मानव थे उसका नाम होमो हिबैलिस था, तो होमो कहने का मतलब वो जीनस एक ही जैसे होंगे लगभग लुक वाइज, लेकिन स्पीसीज हम देखेंगे तो वो अलग अलग है, ठीक है। जीन में कुछ चेंजेस उसके अलग अलग हैं, ठीक है। तो जीनस और स्पीसीज ये दो नाम हमेशा लिखे जाते हैं, ठीक है। अब यही हम देख लेते हैं कि जब भी हम जीनस और स्पीसीज के नाम लिखते हैं तो इसमें क्या क्या देखते हैं। तो हम ये देखते हैं कि जब भी हम जीनस का नाम लिखेंगे तो पहला लेटर जो होगा वो हमेशा कैपिटल में होता है, इसके कुछ नियम भी है। और स्पीसीज का जब भी हम नाम लिखते हैं या स्पीसीज को हम स्पेसिफिक नेम भी बोलते हैं, तो ये जो लेटर होगा स्पीसीज का नाम आप देखोगे क्या होगा, स्मॉल लेटर से स्टार्ट होता है। और जब भी हम अपने नोटबुक में लिखते हैं तो क्या होता है, अंडरलाइन जरूर करेंगे। अंडरलाइन करने से क्या होगा कि आपको ये पता चलेगा कि ये वैज्ञानिक नाम ही है, और किसी चीज को हम अंडरलाइन नहीं करते। लेकिन आप बोलते हो कि हाँ अंडरलाइन हम तब कर लेते हैं जब कुछ चीज हमें इंपॉर्टेंट लगती है, वो तो अलग चीज है। लेकिन आप देखेंगे कि अंडरलाइन यदि किया हुआ रहे और दो इस तरह का नाम लिखा हुआ रहे तो ये वैज्ञानिक नाम ही। अब ये नहीं कि ये भी कैपिटल में लिख दिया और ये भी कैपिटल में लिख दिया तो गलत हो जाएगा। लेकिन जब इस यही प्रिंट होकर आपके किताब में होगा तो आप देखेंगे इसको इटैलिक्स में लिखा रहता है। इटैलिक एक फॉन्ट होता है उसमें लिखा हुआ रहेगा। तो इसके कुछ नियम है। अब यही हम देखते हैं कि बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, पीकॉक।
किस तरह क्वेश्चन आ जाएगा कि मोर का वैज्ञानिक नाम क्या है, ये आप देखेंगे कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका जीनस क्या हो जाएगा? पावो, और इसका स्पीसीज हो जाएगा क्रिस्टेसस। ठीक है, क्रिस्टेटस, पावो क्रिस्टेसस। वही हम देखते हैं यदि पूछा गया टाइगर तो बोलेंगे इसका जीनस हो जाएगा पैंथेरा और स्पीसीज हो जाएगा टाइग्रिस, तो टाइगर से टाइग्रिस नाम याद रहेगा। वही हम देखते हैं राशि यदि किसी की सिंह है तो सिंह राशि, पैंथेरा लियो, ये यही रहेगा, लियो राशि होती है एक लोगों की, तो पैंथेरा लियो। सिर्फ क्या हो गया, दोनों की आप देख रहे हो लुक वाइज दोनों सेम है, तो इसका मतलब दोनों एक ही जीनस से हैं, लेकिन दोनों की हम देख रहे हैं स्पीसीज क्या हो गई, अलग अलग हो गई। वही हम देखेंगे मेढक जो फ्रॉग होता है, या फिर इंडियन फ्रॉग का भी यदि आपसे पूछा जाए तो राना टाइग्रीना। वहीं अर्थवॉर्म का पूछा जाए केचुआ, फेरेटीमा पोस्थुमा, ठीक है, फेरेटीमा पोस्थुमा। अब मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि फ्रॉग, अर्थवॉर्म ये सब आप देखेंगे टेक्स्ट बुक में इंक्लूड है। ठीक है, चलो किसको सलामी दे रहे हो, 21 तोपों की। ठीक है, तो ये आप देख रहे हो अर्थवॉर्म, केचुआ जो है फेरेटीमा पोस्थुमा। तो इस तरह के नाम आपको याद इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि आप देख रहे हो कॉकरोच भी syllabus में है और कहीं ना कहीं आप देख रहे हो कि बुक में आता ही है। जब हम ऑर्थोपोडा वगैरह की बात करते हैं तो कॉकरोच के बारे में पढ़ाया जाता है किताब में, अर्थवॉर्म के बारे में पढ़ाया जाता है, फ्रॉग के बारे में पढ़ाया जाता है। तो ये तीनों syllabus में इंक्लूड होते ही होते हैं। कॉकरोच का हम देखेंगे तो पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना। तो एक बहुत ही रोचक बात इससे जुड़ी हुई है, क्योंकि इसमें आप देख रहे हो कि इसमें पेरी वर्ड का मतलब है क्या, चारों तरफ, पेरी फेरी, वहां से आ गया कि पेरी, इसका क्या हो गया, पेरी। और हम ये देखते हैं कि प्लेनेटा मतलब क्या हो गया, प्लेनेट। अमेरिकाना वर्ड क्या हो गया, अमेरिका से, मतलब हम बोल सकते हैं कि इसका मेन ओरिजिन जो होता है वो क्या हो गया, अमेरिका का हो गया। ठीक है, मेन ओरिजिन जो हो गया इसका अमेरिका से हो गया। तो यहां हम ये देखते हैं कि इसका नाम जो है ये इस तरह का हो गया, पेरी प्लेनेटा अमेरिकाना। वही हम देखते हैं इसमें यदि कुछ खाने पीने वाली चीजें, जैसे आप देखते हो पैडी, धान वगैरह का, ओराइजा सैटिवा, वही हम देखते हैं वीट का, गेहूं का, ट्रिटिकम एस्टिवम, मेज, मक्का, जिया मेज। ठीक है, तो इस तरह के नाम वगैरह आते रहते हैं। लिख लो, इसको लिखना है। और कोई क्वेश्चन? हाँ, सचिन कुमार मीना, घरेलू मक्खी। ठीक है, घरेलू मक्खी का डोमेस्टिकस, मतलब इसमें एक होता है मस्का डोमेस्टिका। ठीक है, घरेलू मक्खी का मस्का डोमेस्टिका। वैसे ही आप देखते हो फेलिस डोमेस्टिकस। इतना बड़ा तो दिख जाना चाहिए यार, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, और बोर्ड भी काफी बड़ा है, तो सिर्फ 10 ही इसमें आप देखो 10 चीजें लिखी गई हैं। या तो कुछ ब्लर हो रहा होगा, एकदम दिख नहीं रहा हो। वैसे कोशिश करता हूं मैं इससे भी और बड़ा लिखने की।
तो ये आपको ये समझना है कि जो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर है ये कैरोलस लीनियस की एक किताब है, उससे ली गई थी, जिसका नाम क्या है, स्पीसीज प्लांटेरम। Species plantarum. और ये आप देखोगे कई बार ये क्वेश्चन रिपीट भी किया है SSC ने, तो याद रखना है कि ये क्या है, एक पुस्तक है कैरोलस लीनियस की स्पीसीज प्लांटेरम, जिसके अंदर एक टॉपिक दिया हुआ है बाइनोमियल नोमेनक्लेचर। इसी किताब में बाइनोमियल नोमेनक्लेचर द्विनाम पद्धति का वर्णन है। तो ये याद रखना कि स्पीसीज प्लांटेरम इन्हीं की किताब है। इनकी एक और किताब है जिसका नाम है सिस्टेमा नेचुरे। तो क्वेश्चन पूछ लेगा कि सिस्टेमा नेचुरे किनकी पुस्तक है, कैरोलस लीनियस की। स्पीसीज प्लांटेरम ये किनकी पुस्तक है, तो ये भी कैरोलस लीनियस की है। ठीक है। <clears throat> अच्छा, कुछ ही वर्ड इस तरह के लग रहे हैं। चलो, और भी जितने भी आप देखना चाहते हो, क्योंकि लाखों इस तरह के जीव हैं, सबका कुछ ना कुछ वैज्ञानिक नाम दिया हुआ है, तो जितने भी हैं उन सबका आप देख सकते हो, अपने नेट पे सर्च कर सकते हैं, उसमें गूगल पे सर्च कर सकते हैं। अभी आप काउ का देखेंगे तो वहां पर देखेंगे बोस टॉरस नाम से है, बोस टॉरस है ना। वही हम देखते हैं यदि भैंस का, तो हम देखेंगे कि उसमें क्या होगा, बुबो बुबेलिस करके नाम है उसका। तो इस तरह से बहुत सारे, फेलिस डोमेस्टिकस। तो एनिमल्स ही इतने सारे हैं कि सबके नाम याद करना मुश्किल है। तो आपको करना क्या है कि एक बार जिसका भी आपको लगे कि हाँ अपने syllabus में इंक्लूड किया गया है उसका, अब कहीं गीदड़ लोमड़ी सबका वैज्ञानिक नाम क्या होता है तो ये जानने की आपको आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। ठीक है, नहीं जानना है कि हाँ गीदड़ का क्या होता है, लोमड़ी का क्या होता है, पेंगुइन का क्या होता है, वो नहीं। जो आपके syllabus में इंक्लूड है उसको, मतलब हमारे अपने दिमाग में कचरा नहीं भरना है।
हमें वो चीज भरना है जो एग्जाम में आने वाले हैं, एग्जाम में आ सकते हैं या फिर अपने syllabus में इंक्लूड है। पढ़ने को तो बहुत सारा है, आप 1-1.5 लाख किताबें होंगी सिर्फ बायो की, कोई भी पढ़ सकते हैं, ठीक है, या फिर सब कुछ पढ़ सकते हैं, कोई इशू नहीं। तो आपको ध्यान रखना है कि अपने syllabus से इंक्लूड, उससे बाहर ना जाए, क्योंकि सही डायरेक्शन में किया गया मेहनत ही फिर आगे ले जाएगा, ठीक है। जब रास्ते से भटक जाते हैं तो फिर आप देखते हो कि मंजिल पे नहीं पहुंच पाते हैं, या फिर जो सामने सामने जाना था वो बहुत ज्यादा घूम के जाना पड़ता है, ठीक है। तो ये याद रखना है कि हमें बहुत सारी चीजों को यहाँ याद नहीं रखना है, सिर्फ हमारे बुक में पढ़ते हुए जो भी दिख जाए वहां पर उससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन आ सकता है। जैसे अर्थवॉर्म से रिलेटेड हमें एक चैप्टर ही दिया गया है, उसमें मॉर्फोलॉजी ऑफ एनिमल्स आप देखेंगे एक चैप्टर है, उसमें एनिमल्स के बारे में दिया हुआ है, जैसे फ्रॉग और कॉकरोच और अर्थवॉर्म, ये तीनों चीज को इंक्लूड किया गया है, तो इसको जरूर याद रखना है। भारत का राष्ट्रीय जो पक्षी है मोर, उसके बारे में पूछ लिया गया, ठीक है। तो ये इस तरह का क्वेश्चन आता रहता है। तो आइए हम देखते हैं जंतुओं का वर्गीकरण करते हैं। इसमें हम देखते हैं, चलो आपको, अच्छा ये लड़का तो कुत्ते के पीछे पड़ा हुआ, अच्छा डॉग का ही जानोगे क्या? तो फेलिस डोमेस्टिकस कैट का है, क्योंकि आगे तुम फिर कैट का पूछोगे, कैट का भी बता दो, है ना। फेलिस डोमेस्टिकस बिल्ली का, और ल्यूपिस फैमिलियरिस या कैनिस फैमिलियरिस जो है वो डॉग का होता है, ठीक है। फैमिलियरिस मतलब फैमिली से रिलेटेड लोग, क्या होता है कि कुत्ते को भी अपने फैमिली में जोड़ लेते हैं कि हाँ ये भी घर का एक सदस्य है, तो याद रखना है कि फैमिलियरिस, ठीक है, इस तरह का नाम है।
और कोई डाउट? ओके, वीडियो क्लियर है, ठीक है। चलिए आइए हम देखते हैं इसमें क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स। और आपको बताया मैंने कि एनिमल क्या है, एक प्रकार का किंगडम है, है ना। एनिमल एक क्या है, किंगडम है। तो किंगडम को क्या किया गया है, छोटे छोटे फाइलम में बांट दिया गया है। तो एनिमल किंगडम जो है वो छोटे छोटे जिस फाइलम में बांटा गया है, कौन कौन से फाइलम है इसके, तो हमें उसी फाइलम के बारे में पढ़ना है और किस फाइलम में किस प्रकार के जंतु होते हैं ये हमें पढ़ना है। जैसे हम बोलते हैं कि फाइलम पोरीफेरा, तो फाइलम जो पोरीफेरा है इसमें किस प्रकार के जंतु होते हैं और इसके कुछ स्पेशल फीचर्स क्या हैं, क्यों हम इसे अलग दूसरे फाइलम से इसको अलग रखते हैं, इसका कारण क्या है। तो इसी में आप हमें पता चलेगा। जब हम एनिमल क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं तो इसमें हमें क्या पढ़ना होता है, इसमें अलग अलग हम फाइलम में जो जो जंतु होते हैं उसके बारे में पढ़ते हैं। जैसे आपको कोई एक ऑप्शन दे दिया गया इस तरह का, या फिर क्वेश्चन दे दिया गया कि एकदम आप ये बताओ कि हाइड्रा किस में आता है, किस फाइलम का सदस्य है। तो बहुत सारे फाइलम है, उसमें एक आपसे क्वेश्चन पूछ लिया गया कि हाइड्रा किस फाइलम का सदस्य है, या फिर पूछा गया जेलीफिश किस फाइलम से रिलेटेड है, या फिर कॉकरोच पूछा गया किस फाइलम से संबंधित है। तो इस तरह के जब क्वेश्चंस आते हैं तो आप कैसे सॉल्व करेंगे, इसी को पढ़ने के बाद ये सॉल्व हो पाएगा। तो यहां पर हम ये देखते हैं कि पोरीफेरा जो फाइलम होता है इसकी विशेषताएं क्या हैं, इसके सैलिएंट फीचर्स क्या हैं, मेन फीचर्स या सैलिएंट फीचर्स, मुख्य विशेषताएं क्या हैं इसकी। तो पोरीफेरा जो जीव होते हैं वो इस प्रकार के होते हैं, इस तरह से ये कॉलोनी में बसे होते हैं, मतलब अकेला नहीं होता, कुछ कुछ अकेले होते हैं लेकिन कुछ कुछ ऐसे होते हैं जो कि एक साथ इस तरह की कॉलोनी में बसे होते हैं। ठीक है, ये खुद की अपनी एक कॉलोनी बना लेते हैं। और इसमें डॉट डॉट मैं इसलिए बना रहा हूं कि इसमें ये जो डॉट है वो क्या है, इसी को हम बोलते हैं ऑस्टिया। तो पोरीफेरा जो जंतु होते हैं इसमें आपको पूरे शरीर पर छिद्र मिलते हैं, ठीक है, जिन्हें क्या नाम दिया गया है, ऑस्टिया नाम दिया गया है।
ऑस्टिया किस प्रकार के जीवों में पाया जाता है, ये क्वेश्चन हो सकता है। और इसका जो माउथ है ऊपर की तरफ, इसे नाम दिया गया है क्या, ऑस्क्यूलम। तो क्वेश्चन होगा कि ऑस्क्यूलम किस प्रकार के जंतुओं में पाया जाता है, तो आप बोलेंगे ये पोरीफेरा जंतुओं में पाया जाता है। और पोरी वर्ड जो है वो पोरस वर्ड से बना हुआ है। पोरस का मतलब ही होता है छिद्र, और पोरीफेरा को वैसे भी हम बोलते हैं कि ये ऐसे जंतु हैं जिनके पूरे शरीर पर छिद्र होते हैं, तो इसलिए हम इसे छिद्रधारी जीव कह सकते हैं। छिद्रधारी जीव के नाम से हम इसे जान सकते हैं पोरीफेरा को। तो पोरीफेरा के जितने भी आपको जीव मिलेंगे उनके शरीर पर इसी प्रकार के छोटे छोटे छेद मिलेंगे जिन्हें ऑस्टिया कहा जाता है। अब ऑस्टिया में आई लगा हुआ है तो याद रखना है कि इससे क्या होगा, वाटर वगैरह फूड वगैरह इन करता है। और ऑस्क्यूलम ओ फॉर याद रखना है, यहाँ पर आई कहीं नहीं लगा हुआ है तो याद रखना है कि जहां आई लगा हुआ है वो इन के लिए और ओ लगा हुआ है यहाँ पर ये आउट के लिए। तो जब यहाँ पर इसके अंदर कुछ पानी जाएगा या भोजन जाएगा तो ये क्या होगा कि यहीं से फिर बाहर की तरफ निकलता है। तो ऑस्क्यूलम जो माउथ है उसी से ये खाना वगैरह या पानी वगैरह बाहर निकलने के लिए होता है। तो ये जो पोरीफेरा होते हैं इसमें सिर्फ और सिर्फ सेलुलर ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है। कहने का मतलब इसमें ना तो उत्तक होते हैं ना तो अंग होते हैं, मतलब ये बहुत ही आप बोल सकते हो एकदम लोअर एनिमल्स हैं, ठीक है। निचले स्तर के जो जीव होते हैं जिनमें मुख्य रूप से अंग वगैरह भी विकसित नहीं होता, ये उस प्रकार के जीव हैं जिनमें अंग वगैरह भी विकसित नहीं होता, ये उस प्रकार के जीव होते हैं। तो पोरीफेरा में हम क्या देख रहे हैं कि ये ऑस्टिया और ऑस्क्यूलम इसकी खास विशेषता है, ठीक है। अब यहां से यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि इसके कौन कौन से विशेषताएं हैं मुख्य रूप से, तो इसमें आप इंक्लूड कर सकते हो। इसमें मुख्य विशेषता जो है वो क्या है कि इसमें किस प्रकार का संगठन होता है, सेलुलर ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, जिसका ये मतलब है कि कोशिकाएं तो उपस्थित हैं लेकिन उत्तक एवं अंग जो हैं वो अनुपस्थित होते हैं। अब जब उत्तक एवं अंग दोनों अनुपस्थित होते हैं तो फिर अपना भोजन कैसे बनाएगा, मतलब ये पचाएगा कैसे, पाचन की प्रक्रिया कैसे होगी, क्योंकि ऑर्गन सिस्टम तो है ही नहीं। जब ऑर्गन ही नहीं है तो ऑर्गन सिस्टम कहां से होगा। ये एक ही जगह पर पड़े हुए रहते हैं और वहीं पर जो पानी में मौजूद जो घुलित चीजें होती हैं या किसी मछली ने कुछ खा के छोड़ दिया तो वो छोटे छोटे टुकड़े जो होते हैं उसके जो कण होते हैं उसी को ये ऑस्टिया के माध्यम से अपने शरीर के अंदर ले लेता है। और इसमें जब कोई अंग वगैरह नहीं है तो सारी प्रक्रियाएं इसी से होंगी, लेकिन पाचन के लिए इसके अंदर कुछ कोशिकाएं होती हैं जिसे हम बोलते हैं कॉलर सेल्स। तो क्वेश्चन आएगा कि कॉलर सेल्स किस प्रकार के जीवों में उपस्थित होता है, कॉलर कोशिकाएं, और इसका काम क्या होता है? तो कॉलर कोशिकाएं जो होती हैं वो पाचन की प्रक्रिया में मदद करती हैं। कॉलर कोशिकाएं किस काम के लिए होती हैं और किस तरह के जीवों में होती हैं? तो आप बोल सकते हो पोरीफेरा जंतुओं में कॉलर कोशिकाएं पाचन की प्रक्रिया करती हैं, इसका यही काम होता है। और एक्सक्रीशन के लिए कोई अलग से कोई अंग नहीं होता। अब इसमें क्या होता है, इसमें हाईली रिजेनरेटिव पावर होता है, इसमें पुनर्जनन की क्षमता काफी ज्यादा होती है, है ना। पुनर्जनन की क्षमता काफी तेज होती है, काफी ज्यादा होती है। तो इसका कोई भी भाग यदि यहां से टूट कर निकल गया तो यही फिर से ग्रो हो जाता है, इसी में ग्रोथ हो जाती है और फिर से ये पूरा का पूरा जीव तैयार हो जाता है। ये चीज हम देखते हैं जैसे किसी हमारे अंग में तो एक लीवर एक ऐसा अंग है कि लीवर का थोड़ा सा पार्ट यदि काट कर हटा दिया जाता है तो लीवर फिर से ग्रोथ कर जाती है। यही चीज हम देखते हैं छिपकली में, छिपकली की पूंछ वगैरह यदि कट जाती है तो फिर से वो निकल आती है। तो हम देखते हैं कुछ कुछ जीवों में इस प्रकार का रिजेनरेटिव पावर है, उसमें पुनर्जनन की क्षमता है। और ऐसा ही यदि हमारे साथ हो, हमारे शरीर के अंदर होता रहे कि पुराना हृदय चला जाए और नया हृदय वहां डेवलप हो जाए, है ना, तो फिर तो कोई किसी को कोई दिक्कत ही नहीं होगी। इस प्रकार के जंतुओं में ऐसी सुविधा है कि इनमें क्या होता है कि कोई भी शरीर का कोई भाग नीचे गिर भी जाएगा तो ये फिर से नया पुनर्जनन हो जाता है, इसका पुनर्जन्म हो गया, तो ये कभी मरते ही नहीं। तो इसलिए अमर प्राणी की श्रेणी में रखा गया है। और 10 साल के बाद यदि इस देखने जाओगे तो फिर यहीं वहीं पर ये मिलेंगे जहां पिछली बार देखा था। तो ये अचल जीव भी कहलाते हैं कि अपने जगह में बिल्कुल डटे हुए रहते हैं, वहीं अपना जीवन यापन करते हैं। ठीक है, जब भी इसमें यदि होगा जनन की प्रक्रिया तो अलैंगिक भी होती है और लैंगिक भी होती है। तो अलैंगिक जनन जो होगा वो बडिंग प्रोसेस से होगा, यहीं से एक भाग बाहर की तरफ निकल जाएगा और धीरे धीरे ये नीचे की तरफ गिर जाएगा, है ना। और इसी से क्या होगा, एक नया पोरीफेरा का जन्म हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप बोल सकते हो कि इसमें लैंगिक जनन भी होता है और अलैंगिक जनन भी होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी। लेकिन कोई इसमें डिफाइंड मेल और फीमेल स्ट्रक्चर नहीं होता, क्योंकि हम देख रहे हैं कि इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, कोशिकीय स्तर का संगठन होता है, लेकिन उत्तक एवं अंग अनुपस्थित होते हैं। तो किस प्रकार के जीवों में सिर्फ कोशिकाएं ही पाई जाती हैं, उत्तक एवं अंग नहीं होता, यहां से भी सवाल बन सकता है। ठीक है, तो सवालों का क्या है कि कहीं से भी बनाया जा सकता है, तो इसके लिए ध्यान रखना है। और इसमें आपको मैं कुछ एग्जाम्पल बता देता हूं। पहली चीज तो मैं ये भी बता दिया कि इस प्रकार के जो जीव होते हैं इमॉर्टल होते हैं। इमॉर्टल कहने का मतलब क्या है कि ये अमर प्राणी भी हैं।
जो हम बोलते हैं मरते नहीं है। इसका कोई एक छोटा सा भाग भी क्या होता है, बीजों की तरह ये पूरा का पूरा, जैसे बीज हम डाल दिए देते हैं तो क्या होता है, पूरा पौधा बन जाता है। तो इसका भी कोई भाग जो है वो फिर से रीजनरेट कर जाता है, पुनर्जीवित हो जाता है। तो इसलिए इमोर्टल तो है ही एंड इमोबाइल भी है, अचल, अमर और अचल जीव, ठीक है। ये दोनों हम किसको बोलते हैं, पोरीफेरा को हम बोल सकते हैं। एग्जाम्पल्स की हम बात करें कि पोरीफेरा के कौन कौन से एग्जाम्पल्स हैं, तो इसमें आ जाएगा स्पॉन्जेस। जो स्पंज वगैरह आप देखते हो, जैसे बर्तन वगैरह धोने के लिए भी स्पंज का उपयोग किया जाता है, या फिर ठीक है, आप देखते हो कि जैसे कहीं भी जो गाड़ियों की शीट होती है, उसमें गाड़ियों की सीट में आप देखते हो कि लगा होता है स्पंज, तो स्पंज जो मटेरियल होता है उसी तरह का ये दिखने में होता है। और स्पंज में भी जैसे छोटे छोटे छेद होते हैं, तो उसी प्रकार से पोरीफेरा में भी होते हैं, तो नाम भी वैसा ही रखा गया है, स्पंज नाम रखा गया है। फिर हम देखते हैं इसमें you Spongia और यूप्लेक्टिला, वहीं हम देखते हैं और क्या, साइकॉन। तो कुछ इस प्रकार के जो जंतु हैं, स्पॉन्जेस, you Spongia, Euplectella, Sycon, ये सब पोरीफेरा के उदाहरण हैं। तो इसी में से कोई आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा कि स्पॉन्जेस किस प्रकार के फाइलम में, किस प्रकार के फाइलम के जीव हैं, ठीक है, यही क्वेश्चन आएगा। मोहम्मद जावेद अख्तर, आपका भी यही सवाल है, मैं भी यही बता रहा हूं आपको कि इसमें से सवाल किस तरह का आएंगे। पहला तो सवाल ये हो सकता है कि ऑस्टिया ऑस्क्यूलम किसमें पाए जाते हैं। दूसरा सवाल यहां से ये बन सकता है कि किस प्रकार के जंतुओं में उत्तक एवं अंग अनुपस्थित होते हैं लेकिन कोशिकाएं उपस्थित होती हैं। उत्तक एवं अंग अनुपस्थित लेकिन कोशिकाएं उपस्थित, तो आप बोलेंगे ये पोरीफेरा में। इसके ऊपर जो जीव होते हैं, इसके आगे जो जीव होते हैं, उनमें उत्तक होता है, अंग नहीं होता। कुछ ऐसे भी जीव हैं। तो इन जीवों में क्या होता है, सिर्फ कोशिकाएं से ये इनका शरीर निर्मित होता है, लेकिन कोशिकाओं का समूह नहीं बनता। यदि कोशिकाएं समूह में जुड़ जाएंगी तो उत्तक बन जाएंगी, क्योंकि हम क्या बोलते हैं, ग्रुप ऑफ सेल्स या group of similar type of cells form tissue, है ना। उत्तक का निर्माण तभी होता है जब कोशिकाएं समूह में जुड़ती हैं, इनमें ऐसा नहीं होता। फिर आपसे क्वेश्चन ये पूछ लेगा, अप्लेक्टिला या साइकॉन या स्पंज ये किस प्रकार के श्रेणी में आते हैं या किस प्रकार के फाइलम में आते हैं? तो आप बोलेंगे पोरीफेरा में इस प्रकार के जंतु आते हैं और मुख्य रूप से ये समुद्री और कुछ कुछ मीठे पानी में भी उपस्थित होते हैं। तो आपसे बस इतना सवाल इसमें से पूछा जाएगा। आइए दूसरा देखते हैं इसमें निडेरिया, या फिर इसी को हम बोलते हैं सिलेंट्रेटा। पहले निडेरिया ही कहा जाता था, बाद में इसका नाम सिलेंट्रेटा कर दिया गया। तो निडेरिया या सिलेंट्रेटा कहने का मतलब एक ही होता है। तो दूसरा फाइलम जो क्लासिफिकेशन, एनिमल क्लासिफिकेशन में जो दूसरा फाइलम रखा गया है वो निडेरिया को रखा गया है। अब निडेरिया की क्या विशेषता है, इसके सैलिएंट फीचर्स क्या क्या है, ठीक है। इसकी प्रमुख विशेषता ये है कि इनमें जो है वो उत्तक तो होंगे, tissue present but organs absent. बोलेंगे ऐसा जीव है ये कि जिसमें उत्तक तो उपस्थित होता है लेकिन अंग अनुपस्थित होते हैं। तो क्वेश्चन यहां से बन सकता है कि किस प्रकार के फाइलम के जंतुओं में, किस प्रकार के फाइलम के जंतुओं में अंग अनुपस्थित होते हैं लेकिन उत्तक उपस्थित होते हैं। जबकि हमने क्या देखा था, पोरीफेरा में टिश्यू भी उपस्थित नहीं था, ये भी टिश्यू भी नहीं था। तो इनका पूरा का पूरा शरीर जो है वो टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन या टिश्यू ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का होता है, जिसको हम बोलते हैं कि उत्तक स्तर का संगठन। इनकी बॉडी जो है उत्तकों से निर्मित होती है, सिर्फ और सिर्फ उत्तकों की संख्या ज्यादा होती है यहां पर, और ऑर्गन नहीं होते, किसी प्रकार के अंग वगैरह इसमें उपस्थित नहीं होते। फिर हम देखते हैं निडेरिया वाले जो जीव होते हैं इनमें भी उसी प्रकार की कोशिकाएं होती हैं, कॉलर सेल्स वगैरह इनमें भी उपस्थित होता है, लेकिन वो उसके दूसरे नाम से और भी जाना जाता है, ठीक है। डायरेक्ट यहाँ पर कॉलर सेल्स हम नाम नहीं लेते। फिर हम देखते हैं इसमें किसी प्रकार का जब अंग नहीं है तो यहाँ पर भी जो पाचन की प्रक्रिया होगी वो कोशिकाओं के द्वारा ही होगी शरीर के अंदर। और साथ ही साथ क्या होता है कि ये ज्यादातर क्या होता है दूसरे जीवों के लिए भोजन बनने का काम करते हैं। होते तो ये भी समुद्री जीव हैं, लेकिन हाइड्रा जो है वो मीठे पानी में पाया जाता है, ठीक है। तो हम यहां से बोल सकते हैं ये मुख्य रूप से समुद्री जीव होते हैं, लेकिन हाइड्रा जिसके बारे में आपने अर्लियर अपने क्लासेस में पढ़ा होगा 9, 10 वगैरह में, कि हाइड्रा के बारे में आपको बताया गया होगा कि ये मीठे पानी में भी हाइड्रा उपस्थित होता है। आपको डायग्राम भी देखा होगा आपने हाइड्रा का इस तरह से।
बिल्कुल आसान सा है, है ना। हाइड्रा में जैसे हमने देखा था कि ये पोरीफेरा में भी क्या होता था, बडिंग प्रोसेस होता था, तो हाइड्रा में भी बडिंग प्रोसेस होता है। तो यहां हम बोल सकते हैं कि हाइड्रा में या निडेरिया में जो जनन की प्रक्रिया होती है या अलैंगिक जनन किस प्रकार से होता है, asexual reproduction. Asexual reproduction occurs through budding process, मुकुलन के द्वारा। मतलब शरीर से ही एक भाग बाहर की तरफ निकलेगा और यही क्या होगा, फिर नीचे की तरफ गिरेगा और इसी से क्या होगा, एक नया हाइड्रा यहीं से तैयार हो जाएगा। तो ये भी आप देख रहे हो, ये भी तो फिर उसी तरह की बात हो गई कि ये तो फिर कभी मरेगा ही नहीं, इसी से नए जीव तैयार होते रहेंगे। मतलब इस प्रकार के जो जीव होते हैं ये भी अमर प्राणी कहलाएंगे। और हाइड्रा तो एक जगह से दूसरे जगह जा सकता है अपने किसके माध्यम से, इसी को हम बोलते हैं टेंटिकल्स। ठीक है, ये स्पर्शक उपस्थित होते हैं। लेकिन यही हम देख रहे थे, ये जो टेंटिकल्स हैं ये पोरीफेरा में नहीं थे, है ना। ये टेंटिकल्स जो हैं इनको ये आप देखे थे पोरीफेरा में नहीं था, ये निडेरिया में इसकी खासियत होती है, इसमें ये उपस्थित होते हैं और इसी के माध्यम से ये चलने में भी मदद करते हैं। और आप ये बोल सकते हो tentacles are defensive as well as offensive in nature. ये रक्षात्मक भी होते हैं और ये आक्रामक कार्य करने के लिए भी ये टेंटिकल्स का उपयोग करते हैं, क्योंकि इसी टेंटिकल्स में आप बोल सकते हो छोटे छोटे सेल्स होते हैं, कांटे नुमा संरचना होती है कि कोई भी इसे यदि खाने की कोशिश करेगा तो उससे बचने की कोशिश में ये क्या करेगा कि अपने कांटे का उपयोग करेगा, उस पर वार करेगा उस जीव पर, और इसके कांटे काफी तीखे होते हैं, तो इस वजह से क्या होगा कि वो जीव इसको छोड़ देगा, तब तक हाइड्रा वहां से भाग सकता है। तो ये जो निडेरिया जीव होते हैं इसकी यही प्रमुख विशेषता होती है। इसमें भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन दोनों तरह का इसमें रिप्रोडक्शन होता है, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एक खासियत होती है किसकी, एनिमल्स की, लेकिन मेल फीमेल वगैरह इसमें सेपरेट स्ट्रक्चर बिल्कुल नहीं होता। ठीक है, तो इसमें हम ये देखते हैं कि इसमें मुख्य रूप से आपसे सिर्फ याद रखना है इसके कुछ एग्जाम्पल्स को। जैसे यहां से क्वेश्चन देखो क्या पूछा जा सकता है कि हाइड्रा किस तरह के पानी में मिलेगा आपको, तो आप बोलेंगे हाइड्रा जो है वो मीठे पानी में मिल जाएगा, फ्रेश वाटर। तो पहला एग्जाम्पल तो हाइड्रा हो गया। दूसरा हम देखते हैं इसी में जेलीफिश। अभी जो जेलीफिश है इसको हम बोलेंगे यह वास्तविक मछली नहीं है, अक्सर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, इसमें एक ऑप्शन दे देगा जेलीफिश और ये पूछ लेगा कि इनमें से कौन सी मछली नहीं है। तो हम देखेंगे ऑप्शन वगैरह किस तरह का, स्टार फिश वगैरह, या इनमें से कौन सी मछली है, इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। तो जैसे सिल्वर फिश लिखा हुआ हो, जेली फिश लिखा हुआ हो, स्टार फिश लिखा हुआ हो, तो ये सब मछलियां नहीं है, सिर्फ नाम में फिश लगा हुआ है। उसी प्रकार से है सी एनामोन। अब ये दिखते कैसे हैं इसके लिए आपको एक बार नेट पे सर्च करते रहना होगा कि ये जेलीफिश कैसा दिखता है, सी एनामोन कैसा दिखता है, या फिर इसको समुद्री एनामोन भी कहते हैं। तो समझ में आया किस तरह का सवाल पूछा जा सकता है। तो सवाल ये पूछा जा सकता है इसमें कि जेलीफिश या हाइड्रा किस फाइलम से संबंधित है, किस संघ से संबंधित है, इस तरह का सवाल आपसे क्वेश्चन में आ सकता है। तो ये ध्यान रखना है, इसके मेनली आपको एग्जाम्पल्स पे फोकस करना होगा और साथ ही साथ कुछ यूनिक कैरेक्टरिस्टिक जो है वो देखना होगा। अब लगभग जितने भी जंतु हैं, अभी जो हम शुरुआत के जंतु पढ़ेंगे वो लगभग सभी समुद्री होते हैं, या फिर कहीं ना कहीं मीठे पानी में पाए जाते हैं, या कहीं ना कहीं नमी मिट्टी जमीन में पाए जाते हैं। जमीन के ऊपर आपको कहां से मिलना शुरू होगा? ऑर्थोपोडा से। ऑर्थोपोडा के बाद जितने भी जीव हैं वो सब आपको जमीन के बाहर मिलेंगे, अंदर नहीं मिलेंगे, है ना। तो आगे हम इसको देखते जाते हैं। अच्छा, इसमें एक और एग्जाम्पल याद रखना है, कोरल्स, जो हम बोलते हैं प्रवाल, कोरल रीफ्स। आपने ज्योग्राफी वगैरह में पढ़ा होगा कि तटों के किनारे किनारे कोरल रीफ्स की मात्रा होती है। और ये कोरल रीफ्स जैसे आप देखते हो राम सेतु जो इंडिया और श्रीलंका के बीच में है, तो उस जगह पर भी कोरल रीफ्स की मात्रा बहुत ज्यादा है, इसलिए वहां पर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने उसको हटाने के लिए मना किया हुआ है, तो इसलिए भी वहां से जहाज वगैरह नहीं गुजरती। और ये कोरल रीफ्स वगैरह क्या होते हैं, काफी ज्यादा इनके ऊपर ये जहां भी जमा होते हैं अपने ऊपर हार्ड कवर बना लेते हैं। सिलिका का होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का कवर इनके शरीर के ऊपर होता है। तो इस कारण से ये कोरल जहां होते हैं वहां पर काफी हार्ड स्ट्रक्चर बन जाता है। और खास करके तटों के किनारे किनारे जो सी बीचेस होते हैं उसके किनारे किनारे इसकी क्वांटिटी काफी ज्यादा होती है कोरल्स की। दिखने में ये पत्थर जैसे होते हैं। कोरल्स को यदि उठाकर यदि आप पानी में फेंक दोगे तो ये पानी में तैरता रहेगा। तो आप बोलते हो कि तैरने वाले पत्थर भी पाए जाते हैं, है ना।
तो जैसा कि आपने देखा होगा कि जब राम सेतु का निर्माण हुआ था तो उस समय भी ये पत्थर थे जो तैरने वाले थे, जो हम लोग पढ़ते हैं। तो ये प्रवाल जो होते हैं वो दिखने में वैसे ही लगेंगे पत्थर जैसे, और एक साथ अपनी कॉलोनी में रहते हैं। और ये भी एक जगह पर जब जहां टिके होंगे यही आपको पूरे मतलब जिंदगी भर आपको वहीं दिखाई देंगे। तो इसलिए ये भी एक प्रकार के अचल जीव में आते हैं, इमोबाइल होते हैं, अमर प्राणी भी आप बोल सकते हो और अचल जीव भी बोल सकते हो, ठीक है। तो यही जब कहीं भी किसी जगह पर जाकर चिपके हुए होते हैं ये, या तो उस जगह पर पत्थर वगैरह काफी ज्यादा होगा तो वहां जाकर एक बेस बनाकर वहां चिपक जाएंगे। तो समुद्री तटों की सुरक्षा भी करते हैं ये कोरल्स। तो कोरल्स किस प्रकार के फाइलम में आता है, कौन से फाइलम में आता है, तो आप बोलेंगे कोरल जो आते हैं वो इसमें निडेरिया में। थर्ड यहां पर हम देखेंगे इसमें जो फाइलम है वो है प्लेटी हेलमिन्थस। तो आप में से बहुत लोगों ने क्लास पहले भी किया होगा SSC का, या जहां भी आपने पढ़ा होगा। यदि आपने पढ़ा हुआ है ये क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स तो अच्छी बात है, लेकिन यदि आपने नहीं पढ़ा है तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये ध्यान रखना है कि कई लोग जो है SSC के साथ साथ सीडीएस पे भी फोकस करते हैं, सीएपीएफ पे भी फोकस करते हैं। तो क्या होता है कि बायो जो है वो हर एक स्टेट में एक ही समान होता है, तो बायो जो है वो कहीं भी आपको काम में आ सकता है। आप जैसे बोलते हो कि यदि किसी भी यूपी पुलिस के एग्जाम में जाते हो या यूपी के एग्जाम में जा रहे हो, ठीक है, स्टेट लेवल का कोई एग्जाम हो, क्लर्कियल जॉब हो या ऑफिसर जॉब हो, तो उसमें आप क्या देखते हो, यूपी जीके भी एक महत्वपूर्ण होता है। दूसरे स्टेट में जाते हो बिहार में तो बिहार जीके उसमें इंपॉर्टेंट होता है, हरियाणा में जाते हो तो हरियाणा जीके इंपॉर्टेंट होता है। उसमें क्या होता है कि फिर हरियाणा का भूगोल बदल जाएगा, यूपी बिहार का भूगोल अलग अलग हो जाएगा, पॉलिटी भी अलग हो जाएगी, हिस्ट्री भी अलग हो जाएगी, लेकिन क्या अलग नहीं होगा, साइंस अलग नहीं होगा। तो साइंस एक बार जो आप पढ़े हुए वो हमेशा काम में आएगा। तो आपने यदि कहीं पढ़ा हो और वहां यदि पढ़ाया गया है तब तो बहुत अच्छी बात है, यदि नहीं पढ़ाया गया तो आप यहाँ से देख सकते हो, और जब भी आपको इस तरह की प्रॉब्लम लगे तो इसको आप देख सकते हो। तो प्लेटी हेलमिन्थस, यदि आपसे ये पूछा जाता है कि प्लेटी हेलमिन्थस में किस प्रकार के जीव आते हैं, तो प्लेट कैसा होता है, चिपटा होता है। तो प्लेटी वर्ड प्लेट के लिए आया हुआ है और यहाँ पर हम चपटे वर्ड के लिए आया हुआ है। और हेलमिंथ कहने का मतलब क्या होता है, तो आप देखोगे एक प्रकार की ड्रग होती है जिसको हम बोलते हैं एंटी हेलमिंथिक ड्रग।
हेलमिंथ कहने का मतलब होता है कृमि, और इसको आप बोल सकते हो क्या, प्रतिकृमि दवा। कई बार क्वेश्चन आ जाता है what is tranquillisers, तो आप बोलते हो कि ट्रैंक्विलाइजर्स वो होते हैं जो तनाव रोधी दवाइयां होती हैं, उसको हम ट्रैंक्विलाइजर्स बोलते हैं। हाँ, हर एक जगह एग्जाम में, हर एक किसी भी स्टेट लेवल के एग्जाम में आप देखोगे कि साइंस जो है वो सेम रहता है, है ना। तो आप जीके पढ़ते हो तो उसमें आप देखते हो क्या होता है कि हर जगह का भूगोल बदलता है, पॉलिटी बदलता है, ये तो आपको पता ही है। लेकिन क्या होता है, साइंस आपको हर जगह काम में आएगा, एक ही साइंस होता है। और कहीं कोई ये बोले कि हाँ इसके लिए अलग से साइंस होता है, ऐसा नहीं होता। जो भी आप पढ़ोगे वो सब जगह पे काम में आएगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है कि सब डाइजेस्टिव सिस्टम यदि हमें पढ़ना है तो सीडीएस में भी है, सीएपीएफ में भी है, यही आपको SSC में भी है, सेम वही डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ना है, अलग से कुछ नहीं पढ़ना है। ऐसा नहीं कि एमपी पुलिस के एग्जाम में जा रहे हो तो वहां पर आपको किसी ऐसा हो सकता है डॉग का डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं पढ़ना है, वहां कुत्ते का नहीं पढ़ना है, बिल्ली का नहीं पढ़ना है, आदमी का ही पढ़ना है। तो ये है। तो एंटी हेलमिंथिक हम क्या करते हैं, शब्दों को एक तरह से हम जोड़ के रिलेट कर लेते हैं। शब्दों को रिलेट करने से क्या होगा कि ये आसानी हो जाएगी हमें समझने में। तो हेलमिंथ वर्ड इसका मतलब किसके लिए आता है, कृमि के लिए आता है। तो ऐसे जो जंतु होते हैं वो कृमि के रूप में दिखाई देते हैं हमें। कृमि कहने का मतलब क्या हो गया, वॉर्म। तो प्लेटी हेलमिंथस को एक और नाम दिया गया है, इसे रिबन वॉर्म भी कहा जाता है। रिबन कहने का मतलब फीता, क्योंकि दिखने में ये चपटे आकार के होते हैं और फीता कृमि के नाम से जाने जाते हैं। और इसी को टेप वॉर्म भी कहा गया है। तो टेप कहने का मतलब वैसे ही हो गया कि ये फीता चपटे होते हैं, है ना। और इसी को कहा गया है फ्लैट वॉर्म। तो फ्लैट का भी मतलब क्या हो गया, चपटे, क्योंकि जब इसका स्ट्रक्चर आप देखेंगे तो इस तरह से ये काफी चपटे आकार में होते हैं। लेकिन जो गोल कृमि होंगे तो उसका जब आकार होता है तो वो इस तरह का होता है, ठीक है। आगे से भी थोड़ा सा सिलेंड्रिकल, मतलब ये गोल सा संरचना बनेगी और पीछे से भी ये गोल सी थोड़ी संरचना बनती है, मतलब आगे की तरफ इस तरह से रहेगा। और इसका जब स्ट्रक्चर देखेंगे तो ये इस तरह से चौड़ा हुआ, चपटा हुआ थोड़ा इसकी संरचना हो रही है। अच्छा, ये बड़ा लिख दूं, एक मिनट। प्लेटी हेलमिंथस ये भी बड़ा लिखूं।
अब दिख रहा है? तो इसी को फीता कृमि बोल सकते हैं या फिर इसी को चपटे कृमि बोल सकते हैं, है ना। अब दिख रहा होगा। अब मैंने ये बताया कि हेलमिंथ वर्ड जो है वो, इसको हम यदि रिलेट करें तो एक प्रकार की दवा, प्रतिकृमि दवा, मतलब पेट की जो पेट में ये कृमि जब हो जाते हैं तो उसी को मारने के काम में आते हैं। इसके कुछ फीचर्स हम यदि देखते हैं, कुछ विशेषताएं क्या है इनकी, तो हम देखते हैं ये जो प्लेटी हेलमिंथस होते हैं ये मुख्य रूप से इंडोपैरासिटिक होते हैं। इंडोपैरासिटिक कहने का मतलब क्या हो गया कि ये अंतः परजीवी हैं। एक होता है कि शरीर में बाहर से जुड़े हुए हों, लेकिन शरीर के अंदर जब चले जाएंगे और किसी न किसी अंग में जाकर चिपक जाते हैं तो ये क्या हो जाते हैं फिर एंडोपैरासिटिक नेचर के कहलाते हैं, अंतः परजीवी होते हैं। इनकी और क्या खासियत है कि इस प्रकार के जो जीव होते हैं, वैसे तो ये मिट्टी वगैरह में, पानी वगैरह में कहीं भी उपस्थित होते हैं, ठीक है, और इस प्रकार के जो जीव होते हैं ये होते हैं हर्माफ्रोडाइट। हर्माफ्रोडाइट क्या होता है, इसको हम बोलते हैं उभयलिंगी, उभयलिंगी जंतु। मतलब हम बोल सकते हैं कि हर्माफ्रोडाइट वो जीव होते हैं जिनके एक ही शरीर में, मतलब एक ही बॉडी में आधा पार्ट मेल होगा और आधा पार्ट फीमेल होगा। या फिर ऐसा हो सकता है कि कुछ भाग जो है वो मेल की तरफ बिहेव करेगा, मेल पार्ट की तरफ बिहेव करेगा, और कुछ पार्ट जो है वो फीमेल पार्ट की तरफ बिहेव करेगा। मतलब स्पर्म का प्रोडक्शन होगा तो वो मेल पार्ट से होगा और एग का प्रोडक्शन होगा तो वो क्या होगा, फीमेल पार्ट से होगा। जब एक ही शरीर में ये दोनों तरह की संरचना होती है तो इसको हम क्या बोलते हैं, हर्माफ्रोडाइट बोलते हैं, या फिर आप इसको बोल सकते हो बाइसेक्सुअल, ठीक है। इसमें हम बोल सकते हैं एक ही शरीर में दोनों जब होते हैं तो इसी को हम बोलते हैं उभयलिंगी जीव। तो प्लेटी हेलमिंथस ऐसे जीव होते हैं जिसमें नर और मादा दोनों अलग अलग नहीं होते, इसमें नर और मादा दोनों अलग अलग नहीं होते, तो हम इसको बोलते हैं हर्माफ्रोडाइट जीव। इससे SSC ने एक क्वेश्चन पूछ रखा है पहले भी कि फ्लेम सेल्स और फोटोनेफ्रीडिया किस प्रकार के जीवों में होती है? या फिर आपसे पूछा जाए कि ज्वाला कोशिकाएं या फोटोनेफ्रिडिया किस प्रकार के जंतुओं में पाई जाती हैं, ये क्वेश्चन पहले भी पूछा गया है। तो याद रखना है फ्लेम सेल्स और फोटोनेफ्रिडिया ये प्लेटीहेलमिन्थस जीवों में या फिर टेप वॉर्म में पाई जाती हैं। और इसका काम क्या होता है, ये कौन सा कार्य करती हैं, तो आप बोल सकते हो कि ये उत्सर्जन का कार्य करती हैं, ये एक्सक्रीशन का कार्य करती हैं। जैसे अपने शरीर में एक्सक्रीटरी ऑर्गन, उत्सर्जन के लिए जो अंग होता है वो क्या होता है, किडनी होता है। वैसे ही हम देखेंगे कि जो प्लेटीहेलमिन्थस जीव होते हैं, जो इस प्रकार के जंतु होते हैं, इनमें उत्सर्जन के लिए इनमें क्या होता है, फ्लेम सेल्स होता है, या फिर इसी को हम फोटोनेफ्रिडिया के नाम से भी जानते हैं। तो ये जो क्वेश्चन होगा आपका, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे क्वेश्चन आते ही रहते हैं, बार बार ये क्वेश्चन आता रहता है, रिपीट होता रहता है, तो किसी एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। यदि एनिमल क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन पूछा गया तो ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। और मैंने आपको बताया कि इनमें से कुछ ऐसे होते हैं जैसे प्लानेरिया, जो कि फ्री लिविंग कंडीशन में होते हैं, ये किसी के शरीर के अंदर नहीं होते, लेकिन ज्यादातर जो जीव होते हैं वो अंतः परजीवी होते हैं, या तो पिग वगैरह के शरीर में, है ना, क्योंकि पिग वगैरह भी आप देखते हो कि कहीं ना कहीं क्या होता है, गंदी चीजों को खाते रहते हैं, तो उनके शरीर के अंदर ये प्लेटीहेलमिन्थस पहले से ही मौजूद होता है। यदि कोई अधपका मांस खा ले तो क्या होगा कि ये वाला जो जीव है वो शरीर के अंदर चला जाएगा और हमें नुकसान पहुंचा देता है। मतलब समय पे यदि इलाज नहीं हुआ तो डेथ भी हो सकती है। पहले तो ये होता है कि भूख वगैरह लगनी बंद हो जाती है, ठीक है, और कई प्रकार के लक्षण नजर आने लगते हैं, जिस कारण से बॉडी में इसकी संख्या काफी ज्यादा हो जाएगी। तो खाना आप खाओगे लेकिन वेट लॉस होता रहेगा। फिर इसके बाद फिर दवाइयां लेंगे, एंटी हेलमिंथिक ड्रग, तब जाकर ये कृमि हमारे पेट से बाहर निकलते हैं। और यही कारण है आप देखते हो स्कूलों में क्या होता है कि बच्चे जब मिट्टी वगैरह में खेलते हैं, नाखून वगैरह उसके बढ़े हुए होते हैं, तो मिट्टी के द्वारा क्या होगा कि इसके अंडे वगैरह शरीर में चले जा सकते हैं, और ये काफी छोटे जीव होते हैं, तो इस कारण से नो वार्मिंग डे मनाया जाता है, ठीक है। नो वार्मिंग डे जो आप देखोगे स्कूलों में मनाया जाता है, तो उसमें या फिर वहां पर आप बोल सकते हो एंटी हेलमिंथिक ड्रग बच्चों को दिया जाता है। ये लगभग 6 महीने पर, 7 महीने पर एक बार, साल में या फिर 2 बार नो वार्म डे मनाया जाता है। इसमें बच्चों को ऐसी एंटी हेलमिंथिक ड्रग दी जाती है कि बच्चे ये खाओ, इससे क्या होगा कि पेट में जो भी आपके कृमि वगैरह होगा वो निकल जाएगा।
तो ये हमारे शरीर में होते हैं। इसके कुछ एग्जाम्पल्स हम देखते हैं। प्लेटीहेलमिन्थस। अब यहां पर हम देखेंगे कि अब क्या हो गया कि इसमें कुछ अंग तो हैं लेकिन वो पूर्ण विकसित नहीं है। इसके पहले जितने भी जंतु थे उसमें अंग तो था ही नहीं, तो आप बोल सकते हो ये पहले ऐसे जीव हैं जिनमें अंग विकसित हुआ। जंतुओं में यदि हम देखें तो वो पहले जो दोनों जंतु थे उसमें अंग विकसित नहीं था, इसमें अंग तो विकसित है, माउथ होगा लेकिन एनस नहीं होगा, मतलब कंप्लीट नहीं है, अंग है लेकिन पूर्ण विकसित नहीं है। इसके एग्जाम्पल हम देखते हैं कि कौन कौन से इसके एग्जाम्पल्स हैं। अब एक क्वेश्चन यहां से भी पूछा गया है SSC के द्वारा, एक क्वेश्चन ये पूछा गया है कि लीवर फ्लूक, यदि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ते हो SSC का तो ये आपको क्वेश्चन दिख जाएगा कि लीवर फ्लूक के नाम से किसे जाना जाता है। तो ऑप्शन में देखकर भी जिसको थोड़ा सा भी नॉलेज होगा लीवर के बारे में वो बता देगा, फैसियोला हिपैटिका। तो क्वेश्चन क्या पूछा गया था कि लीवर फ्लूक किसे कहा जाता है, लीवर फ्लूक किसे कहा जाता है। इसमें देखो वर्ड में ही ये आपको, मतलब इसी के वर्ड में, ये ऑप्शन में ही आपको इसका जवाब मिल जाएगा। मैंने आपको क्या बोला कि जिसको भी थोड़ा बहुत लीवर के बारे में नॉलेज होगी उसको ये भी पता होगा कि हेपा वर्ड से बना हुआ है हेपेटाइटिस और हेपा वर्ड से बना हुआ है हेपेटोलॉजी। तो हेपेटाइटिस लीवर में होने वाला एक रोग, हेपा वर्ड यहां भी है, और जितने ऑप्शन दिए हुए थे उसमें कहीं भी हेपा वर्ड नहीं था। हिपैटोलॉजी कहने का मतलब क्या होता है? हेपेटोलॉजी कहने का मतलब होता है स्टडी ऑफ लीवर। हेपेरिन जो कि लीवर में बनने वाला एक प्रोटीन जो हमारे ब्लड को क्या करता है, ये हमेशा पतला रखता है, थक्का जमने से रोकता है। हमारे शरीर के अंदर ब्लड की क्लॉटिंग क्यों नहीं होती? क्योंकि हेपेरिन नाम का एक प्रोटीन होता है। तो ये जहां जहां हेपा वर्ड आता है तो वो लीवर से संबंधित है, और इसका नाम क्या रखा गया है? Liver fluke. तो कॉमन नेम लीवर फ्लूक है। तो ये जाकर कहां, शीप, मतलब ये आपको भेड़ के, और साथ में आप बोल सकते हो कि ये जो कैटल्स होते हैं, मवेशी होते हैं, और खास करके भेड़ों के, क्योंकि ये सब जमीन से जब घास वगैरह चर रहे होते हैं या कई बार जो गंदा पानी वगैरह पी लेते हैं, तो इस कारण से ये लीवर फ्लूक जाकर इनके लीवर में जाकर चिपक जाता है। इस कारण से क्या होगा कि फिर इसीलिए जानवरों को बीच बीच में क्या होता है कि ये दवा दी जाती है, एल्बेंडाजोल नाम करके एक दवा होती है जो आज खास करके मवेशियों को, गाय भैंस को, बकरियों को, ये सबको खिलाया ही जाता है, जिससे उनकी पेट की कृमि नष्ट हो जाए। क्योंकि ये लोग खा ही रहे हैं उस जगह पर जहां गंदी चीजें हैं, घास भी है तो वहां पर जमीन में है, और जमीन में ये सब कृमि होते ही हैं जंतु, उसके अंडे चले जाएंगे पेट में, तो ये उसकी वहां पर क्या हो जाएगी, पॉपुलेशन बढ़ती चली जाएगी। तो लीवर फ्लूक के नाम से किसे जाना जाता है, ये SSC में पहले भी ये सवाल पूछा गया है, तो याद रखना है।
कि इस तरह के क्वेश्चंस को थोड़ा सा हमें कॉमन सेंस से करना होता है। हेपा वर्ड से याद रहेगा, फैसियोला हेपेटिका। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है इसमें, प्लानेरिया, ये भी एक तरह का जीव है, इसी में एक प्रकार का फीता कृमि है, एक टेपवॉर्म है या फ्लैट वॉर्म इसको बोल सकते हैं, प्लेटी हेलमिन्थस का एग्जाम्पल। फिर हम देखते हैं इसमें एक और एग्जाम्पल होता है टीनिया सोलियम। टीनिया सोलियम क्या है? तो ये भी एक प्रकार का कृमि होता है, फीता कृमि, और ये खास करके सुअर के शरीर में होता है, तो इसलिए पोक टेपवॉर्म डिजीज के नाम से हम जानते हैं इस रोग को। ठीक है, पोक टेपवॉर्म डिजीज। तो पोक टेपवॉर्म डिजीज किस कारण से होता है, ये सवाल पूछ लिया जाएगा, क्योंकि सुअर के शरीर में इस प्रकार का टीनिया सोलियम नाम का एक प्लेटीहेलमिन्थस या फ्लैट वॉर्म पाया जाता है। तो कोई यदि अधपका मांस यदि पोर्क का खाए तो इससे क्या हो सकता है कि उसके शरीर में टीनिया सोलियम की मात्रा बढ़ेगी, इसका प्रोडक्शन ज्यादा हो जाएगा। ठीक है, अधपका मांस खाने से, और इसी रोग को बोला गया है पोक टेपवर्म डिजीज। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पोक टेपवर्म डिजीज किस जंतु की वजह से होता है, तो आप बोलेंगे ये होता है किसकी वजह से, टीनिया सोलियम नाम के एक प्लेटी हेलमिन्थस की वजह से, टीनिया सोलियम एक फ्लैट वॉर्म की वजह से। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये पहले क्वेश्चन ये पूछा गया है, जब यहां से क्वेश्चन बने हुए हैं तो हो सकता है यहां से भी क्वेश्चन बन जाए, तो याद रखना है। क्योंकि मैंने इसको क्या बोला था कि इस प्रकार के जो जीव होते हैं वो परजीवी होते हैं, शरीर के अंदर ये उपस्थित होते हैं। तो ये टीनिया सोलियम भी क्या है, ये पिग के शरीर में, और पिग का मीन्स मीट क्या कहलाता है, पोर्क। तो जो लोग पोर्क खाते हैं और ये कच्चा खाते हैं, मतलब यदि अधपका खाते हैं तो भी इस प्रकार के कृमि की होने की संभावना है। जैसा अभी बर्ड फ्लू है, तो बर्ड फ्लू में ये कहा जाता है कि 90 डिग्री 100 डिग्री सेल्सियस पर जब चिकन वगैरह को गर्म किया जाता है, ठीक है, 10 मिनट के लिए, 12-15 मिनट के लिए, तो इसमें क्या होता है, जो बर्ड फ्लू के जो वायरस होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं, जिसका नाम है H5N1। Bird flu का जो एक वायरस है H5N1 से ये होता है, और स्वाइन फ्लू H1N1 से होता है। तो पिग में एक और फ्लू करने की क्षमता भी है। पिग में एक और वायरस होता है H1N1, जिससे स्वाइन फ्लू होता है, जो बर्ड फ्लू से ज्यादा खतरनाक होता है। यही 3-4 साल पहले दिल्ली में स्वाइन फ्लू भी फैला था, लेकिन इस पर कंट्रोल कर लिया गया।
लेकिन स्वाइन फ्लू भी डेंजरस होता है। और स्वाइन फ्लू को हम पिग फ्लू इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये भी क्या होता है कि आपको सुअर के शरीर में होता है और वहीं से इसी मीट वगैरह के माध्यम से शरीर में आता है। इसलिए शाकाहार बेस्ट आहार, किसी प्रकार का रोग नहीं होगा उसमें। गाजर मूली खाइए, ठीक है। तो फिर हम देखते हैं इसमें एसेलमिन्थस, और इसी को हम बोलते हैं राउंड वॉर्म, गोल कृमि। तो एसेलमिन्थस प्लेटीहेलमिन्थस से भी एडवांस, क्योंकि हम एक धीरे धीरे कैटेगरी की तरफ बढ़ रहे हैं कि पहले जो पोरीफेरा था उसमें सिर्फ कोशिकाएं थी, निडेरिया में जब आए तो वहां पता चला क्या कि निडेरिया कुछ ऐसे जीव होते हैं जिनमें कोशिकाओं के अलावा उत्तक भी उपस्थित होते हैं लेकिन अंग अनुपस्थित होते हैं। प्लेटीहेलमिन्थस जब हमने देखा जो फीता कृमि था तो उसमें अंग तो उपस्थित थे लेकिन वो पूर्ण विकसित नहीं थे। लेकिन पूर्ण विकसित अंग वाला मतलब इसमें कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम होगा, माउथ भी होगा, एनस भी होगा, तो कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल हो गया, डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया। साथ ही साथ ये जो एसेलमिन्थस होते हैं ये मेल और फीमेल दोनों अलग अलग होते हैं, डायमॉर्फिज्म होता है इनमें। तो आप बोल सकते हो मेल और फीमेल दोनों सेपरेट, एक ही बॉडी में नहीं होते। जबकि प्लेटीहेलमिन्थस क्या था, एक ही बॉडी में था, मेल और फीमेल पार्ट दोनों एक ही बॉडी में था। तो आपको अभी समझ में आ गया कि क्यों सबको अलग अलग किया गया, क्योंकि सबके गुण अलग अलग हैं, सबकी विशेषताएं अलग अलग हैं। तो इसलिए हम देखते हैं कि इनको सबको अलग अलग नाम भी दिया गया, अलग अलग रखा गया है। तो जहां हम उसे बोलते थे फीता कृमि, इसको हम बोलते हैं गोल कृमि, क्योंकि होते तो ये वैसे ही, लंबाई इनकी वैसे ही होती है, बस खाली क्या होता है कि जब इसका हम आकार देखेंगे तो इस तरह से क्या होता है, आगे की तरफ मुंह थोड़ा सा गोलाकार सा होता है, ठीक है, इस तरह के गोलनुमा संरचना बनी हुई होती है। वहीं फीता कृमि में ऐसा नहीं होता। तो ये भी आपको उन्हीं सब जगहों में पाए जाते हैं, जैसे कहीं कीचड़ वगैरह हो, ठीक है, जहां पानी वगैरह हो, मीठे पानी वगैरह में का खास करके, तो इन सब की क्वांटिटी होती है।
इसकी कोई और खास विशेषता वही है जितनी विशेषताएं आपने प्लेटीहेलमिन्थस में देखा कि वहां पर फ्लेम सेल्स होते थे, यहाँ पर फ्लेम सेल्स नहीं बोलकर फोटोनेफ्रिडिया ही कहा जाता है। और नेफ्रॉन वर्ड जो है ये किसके लिए आया हुआ है? तो नेफ्रॉन वर्ड आता है किसके लिए? किडनी में जो सेल्स होते हैं उसको हम बोलते हैं नेफ्रॉन। किडनी किससे बना होता है? नेफ्रॉन सेल से बना होता है, या फिर एक्सक्रीटरी सिस्टम की इकाई, उत्सर्जन तंत्र की इकाई नेफ्रॉन होती है। तो फोटोनेफ्रिडिया, नेफ्रॉन वर्ड इसमें भी आ रहा है। क्या काम करेगा? तो आप बोलेंगे वही काम करेगा जो अपना किडनी काम करता है, उत्सर्जन का काम करेगा, एक्सक्रीशन का काम करेगा, ठीक है, उत्सर्जन का कार्य करेगा। वही हम देखते हैं इसमें और क्या खासियत है, तो मेल एंड फीमेल सेपरेट। तो हम ये चीज तो लिखेंगे ही नहीं कि इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा कि नहीं होगा, क्योंकि मेल और फीमेल जब पार्ट होंगे तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कंफर्म होगा ही होगा। लेकिन इसमें पुनर्जनन वाली जो क्षमता है वो कुछ कुछ जगह पर होगी, कुछ में नहीं भी होगी पुनर्जनन की क्षमता, ठीक है। इसमें उस तरीके से नहीं होगी जैसा हम देखते हैं निडेरिया वगैरह में होता था। तो इसे हम अमर प्राणी वगैरह नहीं बोलेंगे। ये अंडे देंगे और अंडे से ही क्या होगा कि फिर नई कृमि को ये जन्म देते हैं। तो ये भी हमारे शरीर में जब आ जाए तो ये हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं, इसलिए गंदे पानी वगैरह में, गंदे पानी के माध्यम से ही हमारे शरीर में आ सकते हैं और हमें ये नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो ये जो एसलमिन्थस होते हैं या राउंड वॉर्म होते हैं, ठीक है, ये इसके एग्जाम्पल्स कौन कौन से हैं, इसके उदाहरण। तो पहला हम देखेंगे इसमें वुचरेरिया, वुचरेरिया बेनक्रॉफ्टी, या सिर्फ वुचरेरिया आपको याद रखना है। वुचरेरिया बेनक्रॉफ्टी क्या है? एक प्रकार का राउंड वॉर्म है, एक प्रकार का गोल कृमि है। इससे होता क्या है? तो यही कारण है किसका, एक रोग का जिसको हम बोलते हैं फाइलेरिया। क्वेश्चन होगा कि फाइलेरिया रोग किससे होता है, तो आप बोलेंगे फाइलेरिया रोग एक गोल कृमि से होता है जिसका नाम है वुचरेरिया बेनक्रॉफ्टी। अब ये फाइलेरिया रोग को और किस नाम से जानते हैं, तो आप बोलेंगे इसी को हम बोलते हैं एलिफेंटियोसिस, या फिर इसी को बोलते हैं हाथी पांव रोग। तो जब आप देखते हो हाथी जैसा पांव हो जाता है लोगों का, पैर काफी सूजन सी हो जाती है पैर में, और पैर काफी भारी भरकम सा लगने लगता है, तो इसलिए हाथी पांव रोग कहा गया है इसे। कई लोगों को जब ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो बोलते हैं मच्छर के काटने से होता है। तो ये भी बात सही है कि क्यूलेक्स नाम का एक मच्छर होता है जिसके काटने से ये होता है। तो वुचेरेरिया बेनक्रॉफ्टी का वाहक यदि आपसे पूछा जाए कि ये किसके द्वारा फैलता है, किसके किसके काटने से होता है, तो आप बोलेंगे एक मॉस्क्यूटो है जिसका नाम है क्यूलेक्स। क्यूलेक्स मच्छर यदि किसी को काटे और उसके शरीर में वुचेरेरिया नाम का एक गोल कृमि यदि हो, तो जैसे ही हमारे शरीर में ये वुचेरेरिया आएगा तो इससे क्या होगा कि हमारी जो रक्त नलिकाएं होती हैं और लसिका ग्रंथि होती है, लसिका गांठ होती है, लिम्फ नोड्स जो हम बोलते हैं, क्योंकि ये हमारे शरीर में पूरे जगह पर नोड्स होती हैं, लिम्फ नोड्स। तो इन्हीं लिम्फ नोड्स में या ब्लड वेसल्स में क्या होती है, सूजन आ जाती है, जिस कारण से हमारा पैर जो है वो सूज जाता है। और खास करके आप देखते हो पैरों में ही, हाथ में क्यों नहीं होता, तो खास करके ज्यादातर मच्छर भी वहीं काटते हैं, तो जिस जगह पर यह अफेक्टेड होगा उस जगह को ये बढ़ा देगा। हाथ में होगा तो हाथ में भी सूजन हो जाएगी, हाथ भी उस तरह का दिखेगा। लेकिन मुख्य रूप से ये पैरों में दिखता है, क्योंकि ज्यादातर मच्छर जो होते हैं वो ज्यादा हाइट पे नहीं उड़ पाते, तो इसलिए खास करके आप पैरों में ही देखते हैं। ठीक है, तो पैर में जो गांठ वगैरह होती है, लसिका गांठ, जिसमें WBC का निर्माण भी होता है, इन गांठों में आप ऐसे इस एरिया में भी आप टच करते हो तो एक गांठ सी नजर आती है, जो कि बुखार वगैरह जब आपको होता है तो इस गांठ में सूजन हो जाती है। तो ये जो हम देख रहे हैं ये सब गांठें हैं, ये लिम्फ नोड्स कहलाती हैं, लसिका गांठें कहलाती हैं। इन गांठों में WBC का भी निर्माण होता है। तो ये लसिका गांठों में सूजन हो जाती है, रक्त नलिकाएं सूज जाती हैं। तो फाइलेरिया एक रोग, ये किस कारण से होता है, याद रखना है गोल कृमि से। मलेरिया नहीं है, ये क्या फाइलेरिया है, एक वुचेरेरिया नाम के एक जीव से होता है। इसका एक दूसरा एग्जाम्पल है एस्केरिस। क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि एस्केरिस किस प्रकार का कृमि है, तो आप बोलेंगे एस्केरिस भी कैसा होता है, ये गोल कृमि होता है। ठीक है, गोल कृमि है एस्केरिस भी। और एस्केरिस ये हमारे किस अंग को प्रभावित करता है, तो आप बोलेंगे ये हमारे फेफड़ों को और इंटेस्टाइन को प्रभावित करता है। ये हमारे आंत में और फेफड़ों में आकर क्या होता है, जाकर चिपक जाता है, और इससे क्या होगा कि फिर सांस लेने में भी तकलीफ होगी, और समय पर यदि इलाज नहीं कराया गया तो इससे जान भी जा सकती है। तो एस्केरियासिस, एस्केरिस से होने वाला जो एक रोग है उसका नाम है एस्केरियासिस। एस्केरियासिस रोग हमारे फेफड़ों को और आंत को प्रभावित करता है।
तो एस्केरिस और वुचरेरिया, इसमें दो इंपॉर्टेंट इससे क्वेश्चन बनते हैं, जो कि ये दोनों एसेलमिन्थस का है, जो कि मैंने बताया प्लेटीहेलमिन्थस से इसलिए अलग है क्योंकि प्लेटीहेलमिन्थस जो था, जिसको हम फीता कृमि बोलते थे, उसमें उत्तक और अंग जो थे वो उपस्थित थे, लेकिन अंग पूर्ण विकसित नहीं थे, अंग तंत्र पूर्ण विकसित नहीं थे। लेकिन एसेलमिन्थस जो है इसलिए अलग है क्योंकि इसमें अंग तंत्र विकसित है, बाकी उत्सर्जन उसी से होता है जो हमने देखा था प्लेटीहेलमिन्थस में भी था, फ्लेम सेल्स, और उसको फोटोनेफ्रिडिया भी बोलते थे। मेल और फीमेल बॉडी सेपरेट थी, जबकि प्लेटीहेलमिन्थस में दोनों एक ही बॉडी में थी। ये आपको कहीं ना कहीं ये भी परजीवी के रूप में ही होते हैं। वुचरेरिया जैसे मच्छर के शरीर में होगा, वहां से हमारे शरीर में आ जाएगा। तो ये सब इसमें डिफरेंस है। एनेलिडा, एनेलिडा संघ में ही आता है केचुआ, और केचुए के शरीर पर हम देखते हैं इस तरह के गोल गोल रिंग बने होते हैं। जैसे इनमें हम देखते हैं रिंग बने हुए नहीं होते, लेकिन केचुआ जब होगा तो इसी प्रकार के आकार में होता है। और आप देखते हो ये अपने बॉडी को सिकोड़ कर छोटा भी कर लेता है और बड़ा भी कर लेता है। और केचुए के शरीर के ऊपर क्या होता है, गोल गोल रिंग से बने होते हैं, तो इसलिए इसको हम रिंग वॉर्म भी कहते हैं। तो रिंग वॉर्म या एनेलिडा, ठीक है। इसके अंदर केचुआ या फिर जोंक वगैरह जो हम बोलते हैं, लीच, ये सब इसी के अंदर आते हैं। तो आइए इसमें हम देखते हैं कि जो एनेलिडा है उसकी खासियत क्या है। तो खासियत ये होती है एनेलिडा की कि इसमें भी हर्माफ्रोडाइट नेचर, हर्माफ्रोडाइट, फिर छोटा हो गया ये, मैंने बताया था प्लेटीहेलमिन्थस जो जीव होते हैं वो भी हर्माफ्रोडाइट नेचर के होते हैं, ये उभयलिंगी होते हैं ये भी, मतलब केचुआ में नर केचुआ और मादा केचुआ नहीं होता, दोनों एक ही शरीर में होता है, ठीक है। नर केचुआ और मादा केचुआ नहीं होकर दोनों क्या होगा, एक ही शरीर में होगा। ओके, तो इसमें हम देखते हैं हर्माफ्रोडाइट ये नेचर के होते हैं एनेलिडा। और क्या देखते हैं तो इसमें नेफ्रिडिया, नेफ्रॉन से बना हुआ है नेफ्रीडिया। मैंने बताया था नेफ्रॉन ये उत्सर्जन तंत्र की इकाई है, नेफ्रॉन से ही बना हुआ है हमारा किडनी। तो किसके लिए होगा नेफ्रीडिया? तो एक्सक्रीशन का काम करेगा यहां पर, इसकी खासियत है ये। उसके बाद फिर हम ये क्या देखते हैं कि ये जो केचुआ एनेलिडा होते हैं इसमें आपको क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, मतलब ऐसी कोई कैविटी नहीं होती। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम बंद परिसंचरण तंत्र होता है, जैसा अपने शरीर में भी होता है बंद परिसंचरण तंत्र। ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होगा तो उसमें क्या होगा कि सभी के सभी ब्लड जो है वो एक कैविटी में जाकर जमा होंगे और वहां से फिर वो शरीर के बाहर चला जाएगा, मतलब शरीर के हर एक भाग में ये बढ़ जाएगा। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, प्रॉपर हमारे शरीर में भी क्या होती है, नली होती है, प्रॉपर रक्त नलिकाएं होती हैं। वैसे ही केचुए के शरीर में भी क्या होगा कि इस प्रकार का एक जगह पर ये जमा नहीं होता, सर्कुलेशन होता रहता है, मतलब ये बंद नलियों के माध्यम से शरीर के विभिन्न अंगों तक ये पहुंचता रहता है। तो छोटे जंतुओं में सिर्फ केचुआ इस प्रकार का या एनेलिडा इस प्रकार का जीव होता है जिसमें क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, नहीं तो बाकी जितने भी जीव होते हैं उसमें ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। जैसे कॉकरोच वगैरह में भी, कीड़े मकोड़ों में भी एक कैविटी होती है जहां पर जाकर ब्लड नहीं होता, वहां पर अब देखते हो हीमोकोल उसे बोलते हैं, मतलब वो व्हाइट कलर का एक केमिकल होता है वहां पर, ठीक है, व्हाइट कलर का आप बोल सकते हो लिक्विड होता है जो कि ब्लड का काम करता है, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट करता है। केचुआ में किसी प्रकार का ऐसा अंग नहीं होता जिससे ये शोषण कर सके, तो ये सिर्फ क्या होता है कि ये अपने जमीन के अंदर रहता है लेकिन फिर भी जीवित रहता है। तो जो मॉइस्चर होता है जो उसमें भी जहां पर भी वाटर होगा थोड़ा बहुत ऑक्सीजन तो वहां होगा ही, तो अपने त्वचा के माध्यम से ये ऑक्सीजन का आदान प्रदान कर लेता है, ठीक है। तो ये मोस्टली आप बोल सकते हो इसमें रेस्पिरेशन जो होगा, श्वसन की जो प्रक्रिया होगी वो त्वचा के माध्यम से होगी, त्वचा के माध्यम से ही ये श्वसन कर पाएंगे। और फिर ये अंडे को देते हैं, तो ये ओविपेरस नेचर के हैं, अंडे देने वाले, तो इसकी ये खासियत है नेफ्रीडिया। एनिलिडा के एग्जाम्पल्स हम देखते हैं कौन कौन से, तो इसमें हम बोलते हैं अर्थवॉर्म, अभी अभी मैंने बताया था अर्थवॉर्म का आपको वैज्ञानिक नाम भी।
एक क्वेश्चन आता है कि केचुआ के द्वारा बनाया गया खाद क्या कहलाता है? तो आप बोलते हो केचुआ के द्वारा जो खाद बनाया जाता है इसको बोला जाता है वर्मी कंपोस्ट। वर्मी कंपोस्ट क्या होता है? तो केचुआ के द्वारा जो खाद बनाया जाता है इसको हम क्या बोलते हैं? वर्मी कंपोस्ट बोलते हैं। क्वेश्चन यहां होगा। और वर्मी कंपोस्ट किस प्रकार की खाद होती है? तो आप बोल सकते हो ये एक प्रकार की ऑर्गेनिक कंपोस्ट है, प्राकृतिक खाद है, जिसमें आप बोल सकते हो जो यूरिया, डीएपी ये सबसे इसलिए अलग है क्योंकि यूरिया, डीएपी वगैरह सिंथेटिक फर्टिलाइजर हैं, लेकिन वर्मी कंपोस्ट एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर होता है। तो ये केचुआ से बनाया गया खाद क्या होता है? वर्मी कंपोस्ट कहलाता है। तो केचुआ जो बड़े बड़े कार्बनिक पदार्थ होते हैं या जटिल कार्बनिक पदार्थ होते हैं उसको धीरे धीरे ये खाता है और इसके बाद ये जो भी अपशिष्ट पदार्थ बाहर निकालता है वो क्या होता है, उसमें वही जटिल पदार्थ जैसे पत्ता वगैरह इसने खाया तो पत्ते वगैरह खाने के बाद क्या करेगा ये, जब पत्ते वगैरह को जब अपशिष्ट रूप में बाहर निकालेगा, इसके जब उत्सर्जन तंत्र से ये चीजें बाहर निकलती हैं तो ये छोटे छोटे पदार्थों में टूट जाता है। जैसे उस पत्ते के अंदर यदि नाइट्रोजन होगा तो वो मिल जाएगा, उसके अंदर यदि कैल्शियम होगा उस पत्ते में तो वो जमीन में मिल जाएगा। तो इसीलिए हम केंचुआ को क्या बोलते हैं? किसान मित्र बोलते हैं। केंचुआ के अलावा किसान मित्र और किसे कहा गया है? तो सांप को भी कहा गया है, क्योंकि सांप जो है वो चूहों को पसंद करते हैं और चूहों को पसंद ही नहीं करते, खाने के लिए इस्तेमाल भी करते हैं। तो सांप और केचुआ इन दोनों को क्या कहा गया है? किसान मित्र कहा जाता है, किसान मित्र। दूसरा हम इसमें एग्जाम्पल देखते हैं इसमें, और बताया ही था मैंने अब इसका वैज्ञानिक नाम फेरेटिमा पोस्थुमा, तो ये सवाल इससे पूछा जाता है। फिर हम देखते हैं इसमें हिरुडिनेरिया, हिरुडिनेरिया या फिर इसी को हम बोलते हैं लीच, या फिर आप हिंदी में बोलते हो इसी को जोंक। मतलब जोंक का वैज्ञानिक नाम जो है वो हिरुडिनेरिया होता है। तो हिरुडिनेरिया नाम इसलिए रखा गया है क्योंकि जोंक में, लीच में एक प्रकार का केमिकल पाया जाता है, जोंक में एक प्रकार का केमिकल पाया जाता है जिसे हम बोलते हैं हिरुडीन। हिरुडीन नाम का केमिकल पाया जाता है, इसलिए इसका नाम भी रखा गया है हिरुडिनेरिया। तो जब कभी भी किसी भी शरीर में यदि जोंक जुड़ जाता है तो जोंक के सलाइवा में, जोंक के लार में एक केमिकल पाया जाता है जिसका नाम है हिरुडीन, और ये एक ऐसा केमिकल होता है जो रक्त का थक्का बनने नहीं देगा। तो जब कोई केमिकल रक्त का थक्का बनने नहीं देता है तो हम उसको क्या बोलते हैं? एंटीकोआगुलेंट।
Anticoagulant protein. तो हिरुडीन भी क्या है, एक प्रकार का एंटीकोआगुलेंट प्रोटीन है, प्रतिस्कंदक प्रोटीन है, इसलिए इसका मेडिसिनल पर्पस के लिए भी यूज किया जाता है। यदि किसी के शरीर में ब्लड क्लॉटिंग होती है, या फिर हम बोलते हैं यदि किसी के शरीर में कोई गंदा खून वगैरह जमा होता है, तो लीच को वहां पर चिपकाया जाता है। और ये लीच क्या करता है, क्योंकि इसके सलाइवा में, इसके लार में एक केमिकल होता है जिसका नाम है हिरुडीन, और ये रक्त को जमने नहीं देगा, तो ये रक्त को खींच लेगा, तो क्या होगा, गंदा खून वगैरह ये निकाल देगा बाहर। ब्लड क्लॉटिंग भी यदि होगी तो ये अपनी ताकत से ब्लड को बाहर खींच लेता है, तो इसलिए इसका नाम क्या रखा गया है, हिरुडिनेरिया, या फिर <clears throat> इसी को हम इसलिए हिरुडिनेरिया बोलते हैं क्योंकि इसके लार में एक केमिकल होता है हिरुडीन, जिसको आप बोल सकते हो ये है प्रतिस्कंदक प्रोटीन। जैसे अपने शरीर में एक रक्त प्रतिस्कंदक प्रोटीन होता है, एंटी ब्लड कोआगुलेंट, अपने शरीर में यही काम हेपेरिन का काम होता है। हेपेरिन हमारे ब्लड को शरीर के अंदर जमने नहीं देता। जब हेपेरिन की मात्रा कम हो जाएगी और प्लेटलेट्स की मात्रा बढ़ जाए, तब उस केस में क्या हो जाएगा कि हमारे शरीर में रक्त का थक्का बन सकता है। तो इसलिए किसी को भी हार्ट अटैक, किसी को भी एक दो बार भी यदि, एक बार भी यदि आया है तो उसको वैसी टैबलेट्स दी जाती है जो प्लेटलेट्स की संख्या को कम ही रखे, मतलब थिनर एक तरह से आप बोल सकते हो, ब्लड थिनर का इस्तेमाल उनको करने के लिए बोला जाता है कि आप ये टैबलेट जिंदगी भर आपको खाते रहना है। और एक और इसमें एक एग्जाम्पल है नेरिस। नेरिस को भी हम इसी में पढ़ते हैं, एनेलिडा में पढ़ते हैं। चलो ऑल क्लियर, कोई डाउट वगैरह? आर्थ्रोपोडा, ऑर्थोपोडा जो है वो इसको बोला जाता है most successful phylum of animal kingdom, है ना। जंतु जगत का सबसे मोस्ट सक्सेसफुल फाइलम किसको कहा गया है? ये आपको ऑर्थोपोडा को कहा गया है। और हम देखते हैं इसके नाम में क्या लिखा हुआ है, आर्थ्रो लिखा हुआ है। और आर्थ्रो का मतलब क्या होता है? This is arthrology. Arthrology का मतलब होता है स्टडी ऑफ जॉइंट्स। जब हम पोडा वर्ड का यूज करते हैं तो पोडा का मतलब होता है पैर। तो जब पैर में 2-3 जॉइंट्स होते हैं इस प्रकार के कीड़े मकोड़ों में आपको देखने को मिलेगा। मक्खी में भी आप देखेंगे इसके पैरों में जॉइंट्स जैसे होते हैं, इसके पैर मुड़ सकते हैं आसानी से। तो कीड़े मकोड़े जितने भी होते हैं वो ऑर्थोपोडा में इसलिए रखे गए हैं क्योंकि उनके पैरों में जॉइंट्स होती हैं। ये वर्ड कहां से आ गया? Arthrology, study of bone joints. जब हम अस्थियों की संधियों का अध्ययन करते हैं, हड्डियों की जोड़ों का अध्ययन करते हैं, तो उसको हम बोलते हैं आर्थ्रोलॉजी। और पोडा का मतलब क्या होता है? पैर। तो इसलिए पैरों में संधि होने के कारण इसे संधिपाद जीव भी कहा जाता है, आर्थ्रोपोडा भी कहा जाता है। इस प्रकार के जो जीव होते हैं ये पूरा का पूरा एनिमल किंगडम का 85% अकेले कवर करते हैं। मतलब आप बोल सकते हो कि जंतुओं में सबसे बड़ा फाइलम कौन सा है? तो आर्थ्रोपोडा है। बात हो गई क्लियर कि ये क्या है? लार्जेस्ट फाइलम है। क्वेश्चन बन जाएगा यहां से कि सबसे बड़ा फाइलम कौन सा है, तो सबसे बड़ा फाइलम ऑर्थोपोडा होता है। सबसे बड़ा संघ कौन सा है? तो ये ऑर्थोपोडा होता है। 85% of animals are belong to Arthropoda. ठीक है, कितना? तो पूरे एनिमल किंगडम में 85% ऑर्थोपोडा से बिलोंग करते हैं। तो जितने भी हैं, मक्खी है, मच्छर है, कॉकरोच है, बिच्छू है, जितने भी इस प्रकार के जीव हैं, केकड़ा है, वो सब इसमें आ जाएगा। तो कुछ तो टेरेस्ट्रियल होते हैं, स्थलीय जीव होते हैं, और कुछ जो होते हैं वो क्या होते हैं? एक्वेटिक होते हैं। तो पानी में रहने के कारण उनमें श्वसन के लिए गिल्स होते हैं, और यदि जमीन पर रहेंगे तो उनके लिए ट्रैकिया होती है। तो ट्रैकिया उन जीवों में होती है जो जमीन के ऊपर रहते हैं। जैसे हम देखते हैं कि हमारे इस भाग में ट्रैकिया होता है गले में, तो ट्रैकिया हम में भी है, लेकिन ये श्वसन के काम में बस थोड़ा सा योगदान है। और उन जीवों में क्या है जो जमीन के ऊपर है, जैसे कॉकरोच वगैरह है, मक्खी वगैरह है, तो इसमें ट्रैकिया ही श्वसन का काम करता है, मतलब श्वसन तंत्र का एक हिस्सा हो गया। जैसे अपने में एक छोटा सा हिस्सा है जिसको वायु नली भी हम बोलते हैं, हमारे शरीर में विंड पाइप को ही हम ट्रैकिया बोलते हैं, और इनमें यही करना है। हाँ पूजा, आपका ये क्वेश्चन है कि प्रीवियस ईयर के लिए क्या करें, तो करना क्या है इसमें सीजीएल के क्वेश्चंस वगैरह जहां भी आप देख रहे हो, जो जो भी पब्लिकेशन की बुक वगैरह है, या फिर जिस कोचिंग में यदि आप पढ़ रहे हो वहां पर अभी यदि आप देखो कि कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिलेटेड आपको बुक मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, या फिर किसी भी आप दुकान में जाओ और उसके बोलो कि सीजीएल के 10 इयर्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप दे दो, तो वो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको दे देगा। ठीक है, और करना क्या है कि जब कोई भी मोटी किताब होती है तो उसकी शुरुआत पहले पेज से होती है, पहले पन्ने से ही किसी भी बुक की शुरुआत होती है। तो पहला पन्ना निकालते ही आपको एक नोटबुक भी रखना है कि हम वहां से क्वेश्चंस को देखेंगे और उसको हम वन लाइनर के रूप में चेंज कर लेंगे। इससे क्या होगा, एक बार हमने किताब को पढ़ लिया और एक बार लिख लिया, क्वेश्चंस को लिखते चले जाना है। तो आप देखोगे एक महीने के अंदर अंदर ये 500 पेज की किताब आपके नोटबुक में 200 पेज की रह जाएगी, क्योंकि आप वहां पे ऑप्शंस को नहीं लिखेंगे, सिर्फ उसी राइट ऑप्शन को लिखेंगे। तो आपको जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है एमसीक्यूज, वो आपके वन लाइनर के रूप में चेंज हो जाएगा। और जब ये वन लाइनर के रूप में चेंज हो जाएगा तो पढ़ना भी फिर आसान हो जाएगा, रिवीजन भी आसान हो जाएगा। और बाकी यदि आप जहां भी पढ़ रहे होंगे तो वहां से आप देखेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तो वहां कराया ही जाएगा आपको। बाकी आप यहाँ पर Galaxy Classes में जुड़े रहें तो यहाँ भी जब से ही एग्जाम होगा, जैसे अभी एनटीपीसी का एग्जाम था तो हमने यहाँ पर कम से कम 5000 क्वेश्चन कराए, हर एक सब्जेक्ट के, अलग अलग सब्जेक्ट के, जिससे विद्यार्थियों को, स्टूडेंट को काफी ज्यादा फायदा भी हुआ और उसका रेस्पॉन्स भी ये आ रहा है कि काफी सारे बच्चे ये बोल रहे हैं कि हम लोगों का बहुत ही अच्छा स्कोर सर होने वाला है। तो जब हम प्रैक्टिस कराते हैं एग्जाम के ठीक पहले, जिससे क्या होगा कि आपने जो पढ़ रखा है तो आपको ये भी आइडिया मिल जाएगा कि हाँ मेरे से ये क्वेश्चन बन सकता है या नहीं बन सकता है। ये तभी हो सकता है जब आपने पूरा का पूरा syllabus पढ़ा हुआ है। हाँ, 10 ईयर ओल्ड आप पढ़ लेंगे। हाँ, तो यहाँ पर है तो आप डायरेक्ट यहाँ पर क्वेश्चन आप देख ही सकते हो। यहाँ पर डायरेक्ट मैं तो क्लास में आपको बताऊंगा ही, और बाकी जितने भी टीचर हैं आपको गैलेक्सी उरई में हो तो आपको टेंशन ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सारे टीचर्स आपको पढ़ाते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को इंक्लूड करते हुए ही नए क्वेश्चंस आपको पढ़ाएंगे। तो don't worry, आप डायरेक्ट भी पर्सनली भी मेरे से मिल सकते हैं, यहाँ जो भी टीचर्स हैं उनसे मिल सकते हैं, वो आपको गाइड कर देंगे, तब तो कोई बात ही नहीं है। और जब सीजीएल का एग्जाम नजदीक होगा तो आप देखोगे 10 दिन पहले से यही काम होता है, वहां पर हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ साथ कुछ नए नए क्वेश्चंस को भी कराते हैं। जैसे अभी एनटीपीसी का एग्जाम था तो हम लोगों ने 100 क्वेश्चंस लिए, सिर्फ बायो बायो के 100 क्वेश्चंस, केमिस्ट्री केमिस्ट्री के, दूसरे से हम लोगों ने 600 700 क्वेश्चन सिर्फ एक सब्जेक्ट से कराया। और ऐसे 8 सब्जेक्ट होते हैं लगभग, ठीक है, 4 आपको आर्ट्स में, 3 साइंस में, तो टोटल आपने देखोगे 5-6 हजार क्वेश्चन हमने कराया प्रैक्टिस, जिसका फायदा आपको मिलेगा, डायरेक्टली मिलेगा, ये इनडायरेक्टली नहीं डायरेक्टली मिलेगा।
तो हाँ, मैंने ये आपको बताया कि ये लार्जेस्ट फाइलम, सबसे बड़ा संघ है, और इसमें कुछ जो जीव होते हैं वो स्थलीय होते हैं। जैसे आप देखते हो तो ऑर्थोपोडा के जो, अच्छा इसको ऐसा लिख लो कि जैसे कॉकरोच वगैरह होते हैं, डायरेक्ट इसमें लिख लो कॉकरोच हो गया, या फिर फ्लाई मतलब मक्खी हो गई, या फिर मॉस्क्यूटो हो गया, या फिर बटरफ्लाई हो गया, ड्रैगन फ्लाई हो गया, या फिर हम देखते हैं इसमें लोकस्ट हो गया। लोकस्ट क्या होता है? इसी को हम बोलते हैं टिड्डी या ग्रास हुपर भी बोलते हैं। ठीक है, इसी को हम क्या बोलते हैं? ग्रास हुपर, टिड्डियां। तो ये सब जो भी आप जंतु देख रहे हैं, ये सब जितने भी हैं, ये सब क्या होते हैं? जमीन के ऊपर, कहने का मतलब पानी के अंदर नहीं रहते, ये स्थलीय जंतु होते हैं। ठीक है, ये स्थलीय जंतु होते हैं। तो कॉकरोच, मक्खी, मच्छर, बटरफ्लाई, तितली, है ना, ग्रास हॉपर, टिड्डी या ड्रैगन फ्लाई, इस तरह के आप जितने भी उड़ने वाले कीड़े मकोड़े देखते हैं, इसको हम बोलेंगे टेरेस्ट्रियल ऑर्थोपोडा है, ये स्थलीय ऑर्थोपोडा है। तो ये जो होते हैं इनमें, इन सभी में रेस्पिरेशन के लिए क्या होता है, ये सभी की बात कर रहा हूं, ठीक है, इन सब के लिए। तो आप देखेंगे इसमें श्वसन के लिए क्या होता है, इसमें रेस्पिरेशन के लिए क्या होता है, तो याद रखना है इनमें ट्रैकिया होता है। क्या होता है? ट्रैकिया होता है। लेकिन यही जब सवाल ये पूछा जाता है कि इनमें कितने जोड़ी पैर होते हैं, ये भी पूछ लिया जाता है। तो आप देखेंगे कि इसमें कुछ ऐसे हैं जो उड़ने वाले हैं, उड़ने वालों को हल्का चाहिए शरीर, और जब हल्का चाहिए शरीर तो 4 जोड़ी या 3 जोड़ी, तो आप बोलेंगे 3 जोड़ी, है ना। तो इन सभी में 3 जोड़ी पैर होते हैं। कई बार ये इस तरह का क्वेश्चन आया हुआ है कि मच्छर में कितने जोड़ी पैर होते हैं, अब बताओ इस तरह के भी क्वेश्चन आते हैं तो फिर मच्छर मक्खी को पकड़ो और उसको देखो, पोस्टमार्टम करो फिर कि कितने जोड़ी पैर होते हैं। तो याद रहेगा कि जो उड़ने वाले जो ज्यादातर ऑर्थोपोडा होते हैं उनमें 3 जोड़ी पैर होते हैं, 4 जोड़ी पैर नहीं होते। ठीक है, 4 जोड़ी पैर उनमें होंगे जो जमीन पर चलते हैं, जैसे केकड़ा हो गया, मकड़ी हो गई, या फिर बिच्छू हो गया, या फिर टिक जो आप बोलते हो जो जानवरों में चिपका हुआ होता है, अलग अलग प्रदेशों में अलग अलग नाम से भी जानते हैं, जो जानवरों के शरीर में आप देखोगे छोटे छोटे चिपके हुए होते हैं। ठीक है, जैसे बिहार से एक लड़का है तो वो चमोकन बोल सकता है उसको, अब कहीं और चिच्चड़ भी बोलते हैं इसको। ठीक है, जो जानवरों में आप देखते हो छोटे छोटे जीव चिपके हुए होते हैं। जैसे आदमियों मतलब मानव के शरीर में क्या होता है, जो जुएं होती हैं, उसी प्रकार से जानवरों के शरीर में भी इस छोटे छोटे इस प्रकार के जीव होते हैं जो चिपके हुए होते हैं। तो ये सब में 4 जोड़ी पैर होते हैं जो चलने वाले हैं नीचे, और जो उसमें से उड़ने वाले हैं जिसमें पंख वगैरह होंगे वो सब क्या है, 3 जोड़ी पैर हैं। तो याद रखना है कि इनमें कितने जोड़ी पैर होते हैं, 3 पेयर्स ऑफ लेग्स, 3 जोड़ी पैर। यही हम देखते हैं यदि इस तरह का क्वेश्चन आ जाए कि जलीय ऑर्थोपोडा, तो कुछ जलीय ऑर्थोपोडा जो होते हैं एक्वेटिक ऑर्थोपोडा, जैसे क्या आप बोलोगे इसमें प्रॉन्स हो गया, झींगा, जिसको मछली के रूप में लोग खाते हैं कि एक मछली है, लेकिन ये मछली नहीं है, ये क्या है, ऑर्थोपोडा में है, पाइसेस में नहीं आता, ये मछलियों में नहीं आता, फिश नहीं है ये, झींगा भी। तो झींगा में हम देखते हैं इसमें क्या होता है, तो गिल्स होती हैं, जैसे मछलियों में भी गिल्स होती हैं, झींगा में भी गिल्स होती हैं, क्लोम होती हैं। तो पानी में रहने वाले जो ऑर्थोपोडा होते हैं उसमें क्या होते हैं, गिल्स, और जो जमीन पर रहने वाले हैं उनमें आप देखते हो क्या होता है, श्वसन के लिए ट्रैकिया होती है। लेकिन जब इसमें बात हो कि जलीय ऑर्थोपोडा जो होते हैं इनमें उत्सर्जन किस प्रकार से होता है, ये क्वेश्चन SSC में आया हुआ है पहले भी। तो हम देखते हैं उत्सर्जन के लिए इसमें ग्रीन ग्लैंड्स होते हैं। कौन से ग्लैंड्स होते हैं, ग्रीन ग्लैंड्स, या फिर इसी को बोलते हैं हरित ग्रंथियां। हरित ग्रंथियां किसकी विशेषता है, तो आप बोलेंगे ये जलीय ऑर्थोपोडा की विशेषता है, जो एक्वेटिक हाँ, बिहार में चमोकन बोला जाता है, ठीक है। तो वही जो जानवरों में चिपका हुआ होता है उसमें भी 4 जोड़ी पैर होते हैं, आगे मैं बताऊंगा इसमें। तो अभी आप देखो कि ये वाला जो क्वेश्चन है वो पहले भी SSC में पूछा गया है। तो हम लोग भी जो पढ़ाते हैं उसमें भी क्या होता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी साथ साथ आपको चलता रहेगा, कुछ इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आते रहेंगे। अब ये होता है कि 10% 15% जो वो छूट जाता है कई बार, क्योंकि एक आध क्वेश्चन कभी पूछा गया हो और कभी रिपीट नहीं हुआ हो तो वो भी ध्यान से उतर जाता है। तो इस तरह के लिए कि आप क्या करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की जब बुक पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ इस तरह का क्वेश्चन मुझे मेरा रिवीजन हो रहा है, क्योंकि एक बार क्लास में आपको मैं बताऊंगा और फिर एक बार फिर जाकर बुक पढ़ोगे तब आपको होगा। कोई भी शॉर्टकट नहीं है मेथड, आप टेस्ट सीरीज बनाते रहोगे कुछ भी नहीं होगा। आपको सबसे पहले syllabus को पूरा अच्छे तरह से देखना है कि हाँ क्या क्या पढ़ना है और उसके साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखते रहना है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी यदि आप देखते हो, syllabus नहीं देखते हो, तो उससे भी आपका पूरा का पूरा 80% syllabus वैसे ही कवर हो जाएगा। आपको पता चल जाएगा किस किस तरह के टॉपिक से क्वेश्चन बार बार पूछे गए हैं, वो इंपॉर्टेंट में आ जाएगा, और किस किस तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो किसी टॉपिक से बहुत कम पूछे गए, तो कम इंपॉर्टेंस देके चलेंगे उसको। अभी मान लेते हैं मैथ्स में ही यदि परसेंटेज से ज्यादा क्वेश्चन पूछा गया है तो इसका मतलब परसेंटेज हमें पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है। प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन यदि आता है तो कंफर्म है कि उससे 2 क्वेश्चन 3 क्वेश्चन यदि आएगा तो हमें पढ़ना ही पढ़ना है। नंबर सीरीज से क्वेश्चन आता है तो हमें पढ़ना ही पढ़ना है। तो इस तरह से आप देखोगे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से क्या होगा, एक आइडिया मिल जाएगा आपको कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। तो जलीय ऑर्थोपोडा में जैसे झींगा वगैरह होता है तो इसमें श्वसन के लिए क्या होता है, गिल्स होता है, क्लोम होते हैं, और उत्सर्जन के लिए जो क्वेश्चन पूछा गया है ग्रीन ग्लैंड्स होते हैं। तो ग्रीन ग्लैंड्स किस प्रकार के जंतुओं में होते हैं, एक्वेटिक ऑर्थोपोडा में होते हैं। कुछ ऐसे भी ऑर्थोपोडा होते हैं जिनमें बुक लंग्स होती हैं। अब इसकी हिंदी मत करना, किताबी फेफड़ा मतलब ऐसा नहीं होता है ना, बुक लंग्स ही कहते हैं इसको। तो बुक लंग्स वाले जो जीव होते हैं ये कौन से हैं, तो बोलेंगे इसमें होता है स्कॉर्पियन, जो बिच्छू होता है, ये आ जाएगा। इनमें कुछ अलग तरह का श्वसन के लिए होगा। अब लंग्स वर्ड किसके लिए है, श्वसन के लिए ही है ना। तो श्वसन की प्रक्रिया जो होगी स्कॉर्पियन में, बिच्छू में, वो किससे होती है, ये सवाल पूछ लेगा। दूसरा हम देखते हैं स्पाइडर, मकड़ियों में है ना, केकड़ा में। तो इन सभी में कितने जोड़ी पैर होते हैं, 4 पेयर।
पैरों की 4 जोड़ियां होती हैं। और जब हम एक्सक्रीशन की बात करेंगे कि इसमें उत्सर्जन किससे होता है, तो एक्सक्रीशन के लिए क्वेश्चन होगा कि मकड़ियों में उत्सर्जन किस प्रकार से होता है, तो बोलेंगे यहां पर मालपिगियन ट्यूब्यूल्स, मालपिगियन नलिका होती हैं, जो कि आपको इसमें भी पाई जाती हैं। ये कॉकरोच वगैरह में भी, मॉस्किटो वगैरह में भी पाई जाती हैं, इनमें भी वही होता है। ठीक है, इनमें भी उत्सर्जन के लिए सेम यही चीजें होती हैं जो यहाँ पर हम देख रहे हैं। उत्सर्जन ये भी मालपिगियन ट्यूब्यूल्स के माध्यम से ही एक्सक्रीशन, उत्सर्जन की प्रक्रिया करती है। तो एक तो इसमें क्वेश्चन यही बन जाता है कि श्वसन किस प्रकार से होता है इनमें, और दूसरा क्वेश्चन ये बन जाता है कितने जोड़ी पैर होते हैं। तो साथ ही साथ आप देख रहे हो कि इससे कैरेक्टरिस्टिक भी डिफाइन हो गया कि कौन कौन से इसकी विशेषताएं हैं, और साथ ही साथ ये पता चल गया कि इसके उदाहरण कौन कौन से हैं। तो जितने भी कीड़े मकोड़े हैं वो सब इसके उदाहरण हैं। और इनके ब्लड में किसी प्रकार का कोई पिगमेंट नहीं होता। कॉकरोच में यदि पूछा जाता है हृदय में कितने कक्ष होते हैं, तो कॉकरोच का जो हार्ट होता है वो वेल डेवलप्ड तो नहीं होता, लेकिन इसमें 13 चैम्बर्ड होते हैं। ठीक है, 13 कक्षों में ये बटा होता है। कई बार इस तरह का क्वेश्चन आ जाए कि यदि कॉकरोच का हृदय कितने कक्षों में बटा होता है, how many chambers are present in cockroach heart, तो आप बोल सकते हैं ये 13 कक्षों में बटा होता है। और इसमें किसी प्रकार का हीमोग्लोबिन वगैरह प्रेजेंट नहीं होता। तो यहाँ पर हीमोलिम्फ की मात्रा होती है, ये व्हाइट कलर का एक तरह का लिक्विड होता है जो इसकी बॉडी में होता है। और open circulatory system, close circulatory system नहीं होगा, अलग से ब्लड वेसल्स वगैरह, रक्त नलिकाएं वगैरह नहीं होंगी। याद रखना इसमें मेन इंपॉर्टेंट जो बताया ग्रीन ग्लैंड्स, बुक लंग्स, ये सबसे क्वेश्चन आएगा। मोलस्का, मोलस्का में जो जंतु होते हैं वो कैसे होते हैं? सॉफ्ट बॉडीड एनिमल्स, नरम देह वाले जीव।
और जब शरीर जब काफी ज्यादा सॉफ्ट होता है तो इसके ऊपर क्या होता है, एक कवर आ जाता है कैल्शियम कार्बोनेट का, इसको बचाने के लिए। तो मोलास्का वाले जितने भी जीव होते हैं, जैसे आप देखते हो ऑक्टोपस हो गया या फिर घोंगा हो गया, तो ऑक्टोपस के जो पैर वगैरह होते हैं इसमें भी क्या होता है, कैल्शियम वगैरह का लेयर होता है इसमें, ठीक है। तो ये हार्ड कवर होती है। और साथ ही साथ यदि हम घोंगा को देखें, यूनियो को देखें, सीप जिससे मोती वगैरह निकलता है, तो ये सब में आप क्या देखते हो कि इसमें आप देखते हो कि एक हार्ड कवर इसके चारों तरफ होता है जिसको हम बोलते हैं मेंटल। तो घोंगा वगैरह जो है उसमें ये आपको मेंटल जो है वो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। तो बाह्य कंकाल मोलस्का का किससे बना होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का लेयर होता है। और उसके अंदर क्या होता है, इसके जो बॉडी होती है वो काफी ज्यादा सॉफ्ट होती है। तो इसलिए इसके बारे में हम देखते हैं कि क्या क्या इसकी खासियत है, विशेषता है। तो इसमें भी मेल फीमेल सब अलग सेपरेट ही होगा। ये अंडे देने वाले होते हैं, तो हम बोल सकते हैं ये ओवीपेरस होते हैं, अंडे देने वाले। विविपेरस होते तो बच्चे देते हैं डायरेक्ट, अंडे नहीं देते। जैसे मैमल्स जो हैं वो विविपेरस हैं, लेकिन ये मोलास्का जो होते हैं इसकी खासियत क्या है, ये ओवीपेरस है, ये अंडे देने वाले होते हैं। नमी वाले जगहों पर पाए जाएंगे, कुछ समुद्री भी होते हैं और कुछ मीठे पानी में भी ये पाए जाते हैं। तो मोलास्का की एक और खासियत है, एक क्वेश्चन आ जाएगा कि बोजानस का अंग किसमें पाया जाता है, तो आप बोल सकते हो ये बोजानस का अंग क्या है, तो ये भी इसका फंक्शन क्या होता है, तो आप बोलते हो ये एक्सक्रीशन के लिए होता है, ये उत्सर्जन के लिए होता है। क्योंकि पिछले एग्जाम में भी आप देखो कि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उसमें भी हम देखते हैं स्कॉर्पियन में वही टॉक्सिन ही होता है, ठीक है, टॉक्सिक आप बोल सकते हो न्यूरोटॉक्सिक ये भी होता है, लेकिन उतना ज्यादा ये डेंजरस नहीं होता जितना सांप का होता है, ठीक है। तो टॉक्सिन तो इसमें भी होता है, स्कॉर्पियन में भी होता है। तो ऑर्गन ऑफ वो बोजानस, जो बोजानस का अंग होता है ये किसके लिए, उत्सर्जन के लिए होता है, है ना, उत्सर्जन के लिए होता है। तो क्वेश्चन यहां से बन सकता है। फिर इसमें ये क्वेश्चन बन सकता है, इसमें रेस्पिरेशन किस द्वारा होता है, कैसे होता है, इसमें श्वसन की प्रक्रिया। तो हम देखते हैं श्वसन की प्रक्रिया किस तरीके से होगी। इसमें गिल्स होते हैं, क्लोम की उपस्थिति होगी। जैसे अपने शरीर में फेफड़ा, इनके शरीर में गिल्स होती हैं, क्योंकि ज्यादातर ये नमी वाले जगहों पर होता है। कहीं आप देखेंगे ठंडा वगैरह ज्यादा पर होगा, जहां पर छांव ज्यादा होती है और वहां पर पानी वगैरह भी होगा तो घोंघा चिपके हुए रहेंगे। तो इनके बाह्य कंकाल एक्सोस्केलेटन किससे बने होते हैं? कैल्शियम कार्बोनेट से। हाँ, एक और क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है कि जो आर्थ्रोपोडा है, आर्थ्रोपोडा में काइटिन क्या होता है? तो बोलते हो जितने भी ऑर्थोपोडा होते हैं उसका जो बाहरी आवरण होता है, जो बाह्य कंकाल होता है, वो काइटिन का बना होता है। जैसे हम देखते हैं कॉकरोच या टिड्डी, इनके शरीर का जो बाहरी आवरण होता है वो कठोर होता है काफी। तो ये जो कठोरता है वो किसकी वजह से होती है? काइटिन की वजह से होती है ऑर्थोपोडा में। जैसे आप किसी भी कॉकरोच वगैरह के शरीर के ऊपर देखना हार्ड कवर होता है, या टिड्डियों के ग्रास ऊपर उसके जो बाहरी आवरण होते हैं उससे कीड़े मकोड़े जो होते हैं इसके ऊपर क्या होता है, इसमें कठोरता होती है। ये जो कठोरता होती है इसके अंदर हड्डी नहीं होता। तो बाहरी जो कंकाल होता है उसी को हम क्या बोलते हैं? बाह्य कंकाल। तो बाह्य कंकाल ऑर्थोपोडा में किसका बना होता है? काइटिन का। वही सवाल यदि पूछा जाए कि मोलास्का में बाहरी कंकाल किसका बना होता है, आप बोलेंगे कैल्शियम कार्बोनेट का। अब ये जो हम देखते हैं कैल्शियम मोती वगैरह, वो भी इसी के बने होते हैं, है ना। उदाहरण में हम देखते हैं इसमें कि कौन कौन से इसके एग्जाम्पल्स हैं। इसका एग्जाम्पल हम देखेंगे मोलास्का में तो स्नेल्स, घोंगा। वही हम देखते हैं कई इसमें छोटे भी प्राणी हैं, कई बहुत बड़े बड़े प्राणी होते हैं। ऑक्टोपस कई कई फीट तक लंबा होता है, और ऑक्टोपस में ये देखा जाता है कि ब्रेन भी हार्ट भी ये आपको एक से ज्यादा होती है, किसी में 3 भी हो सकता है, किसी में 4 भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन एक से ज्यादा ब्रेन, एक से ज्यादा हार्ट जो कि ऑक्टोपस में आपको मिलेगा, ठीक है। ऑक्टोपस में ऐसा होता है। और ऑक्टा वर्ड का मतलब ही होता है 8, ठीक है। तो इसके क्या होते हैं? 8 पैर, इसलिए ऑक्टोपस नाम दिया गया है। वही हम देखते हैं यूनियो, या फिर यूनियो को आप सीप के नाम से जानते हैं, जिसके अंदर मोती तैयार होता है, ठीक है, यूनियो। तो इस प्रकार के और भी जितने जीव हैं, जैसे शंख वगैरह का जो उपयोग करते हैं, तो ये शंख जो है वो भी कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है और उसके अंदर भी इसी प्रकार के जीव होते हैं। जो भी आप देखोगे इस तरह के आकार में आपको दिखेगा, तो ये आपको ये सब मोलास्का के ही मेंबर होंगे, जिसके ऊपर हार्ड कवर होगा, लेकिन शरीर जो होगा वो अंदर की तरफ वो काफी वो नरम होगा, सॉफ्ट होगा, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन बनते हैं मोलास्का से। तो कीड़े मकोड़ों का बाह्य कंकाल एक्सोस्केलेटन काइटिन का, मोलास्का का बना हुआ किससे? कैल्शियम कार्बोनेट का। तो जिसका भी नाम रखा जाता है उसमें कुछ ना कुछ बात होती है। जैसे किसी का भी नाम कुछ भी रखता है तो उसमें कुछ ना कुछ उसके मतलब निकल जाते हैं, कुछ ना कुछ मतलब निकलता ही है। जैसे किसी का भी कोई भी नाम होगा तो उसके कुछ ना कुछ मतलब निकलते हैं। तो यहां भी आप देखते हो कि जब नाम कुछ रखा जाता है तो उसके कुछ मतलब निकलेंगे। जैसे यहां भी इसका मतलब क्या निकल रहा है, तो इकाइनोज वर्ड का मतलब होता है, इकाइनो का मतलब होता है कांटे, और डर्मा का मतलब क्या होता है? स्किन। तो ऐसे जीव जिनके त्वचा के ऊपर क्या होता है, कांटे कांटे से होते हैं, तो इसलिए इसका नाम क्या रख दिया गया, इकाइनोडर्माटा। डर्मा कहने का मतलब क्या होता है? स्किन। डर्मेटोलॉजिस्ट, स्किन स्पेशलिस्ट को हम बोलते हैं डर्मेटोलॉजिस्ट। तो इकाइनोज वर्ड जो है वो कांटों के लिए आया हुआ है, और डर्मा का मतलब स्किन, मतलब त्वचा पर यदि कांटे होंगे तो वो इकाइनोडर्माटा है। और ऐसे जीव मुख्य रूप से समुद्री ही होते हैं, और ये मैरीन एनिमल्स आप इसको बोल सकते हैं, समुद्री जीवों की श्रेणी में आते हैं। ऐसे जीवों में आप देखेंगे तो इसमें अच्छे से वेल डेवलप्ड, इसमें किडनी तो नहीं होगा, लेकिन उसी तरह का अंग जो नेफ्रीडिया टाइप का अंग है, या फिर जैसे ऑर्गन ऑफ बोजानस था मोलास्का में, उसी प्रकार का किडनी फंक्शन करने वाला अंग होता है। वहीं हम देखते हैं श्वसन के लिए जब समुद्र में है, पानी के अंदर है, तो गिल्स ही होगा, फेफड़ा तो डायरेक्ट लंग्स तो होगा नहीं, है ना। और हम देखेंगे कि इसी में आ जाते हैं जैसे स्टार फिश वगैरह, सी कुकुम्बर या सी अर्चिन्स, इस तरह के जो आप देखते हो कि वो इसी कैटेगरी में आते हैं, इसी इकाइनोडर्माटा के अंदर आ जाते हैं। तो कौन कौन से इसकी मुख्य विशेषता क्या है? बाकी तो मैंने बता ही दिया कि मोलास्का की तरह ही उत्सर्जन भी होगा और मोलास्का की तरह ही इसमें क्या होगा, शोषण की प्रक्रिया होगी, गिल्स वगैरह के द्वारा, पानी के अंदर होते हैं, है ना, मेल फीमेल ये सब सेपरेट ही रहेंगे। और वहीं हम देखते हैं इकाइनोडर्माटा जो होते हैं इनके शरीर पर कांटे कांटे नुमा संरचना होती है। जैसे स्टार फिश को आप देखिए, ये एक प्रकार की मछली नहीं है, इसकी पूरी बॉडी पर इस तरह से कांटे कांटे से होते हैं, जो कि सिलिका से, कैल्शियम कार्बोनेट से, इन सब चीजों से ये बने हुए होते हैं। रुखड़ापन इसी वजह से होता है, कांटे कांटे की वजह से। स्टार जैसे स्ट्रक्चर में होता है इसलिए स्टार फिश नाम दिया गया, लेकिन ये एक प्रकार की मछली नहीं होती। तो इकाइनोडर्माटा की एक और खासियत है जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि वाटर वैस्कुलर सिस्टम, जबकि हम देखते हैं वैस्कुलर सिस्टम जो जाइलम और फ्लोएम होता है उसको वैस्कुलर सिस्टम बोला जाता है, लेकिन ये जंतु के अंदर है वैस्कुलर सिस्टम। तो ये जो वाटर वैस्कुलर सिस्टम है, इससे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ये किसकी विशेषता है, तो आप बोलेंगे ये स्टार फिश जैसे जीवों में, इकाइनोडर्माटा जैसे जंतुओं में ये वाटर वैस्कुलर सिस्टम होता है। और इस वाटर वैस्कुलर सिस्टम का क्या काम है, तो आप बोल सकते हो कि ये क्या काम करता है, लोकोमोशन में मदद करता है। लोकोमोशन मतलब गति में, ठीक है। तो ये इसका एक इंपॉर्टेंट पार्ट है इकाइनोडर्माटा में वाटर वैस्कुलर सिस्टम का क्या कार्य है। बाकी सब फंक्शन मैंने बताया ही, मोलास्का की तरह ही होगा, हार्ड कवरिंग होगी, लेकिन उस तरह की हार्ड कवरिंग नहीं होगी जैसा हमने वहां देखा था, ठीक है। कांटे ज्यादा होंगे, और ये कांटे किसके बने होंगे, कैल्शियम कार्बोनेट वगैरह के कांटे बने होंगे। और मुख्य रूप से ये समुद्री जीव होते हैं। मीठे पानी में जैसे मोलास्का आपको घोंगा वगैरह तो मिल जाएगा, लेकिन इस प्रकार के जीव ये आपको स्टार फिश वगैरह वो सिर्फ और सिर्फ समुद्र में ही मिलेंगे। तो मैरीन एनिमल्स हैं ये, समुद्री जंतु। एग्जाम्पल्स हम देखेंगे। Not a real fish, नाम में फिश तो है लेकिन वास्तविक मछली नहीं है ये, सिर्फ नाम ही नाम है बस, वास्तविक मछली ये नहीं है। वही हम देखते हैं सी अर्चिन, ठीक है, समुद्री सी कुकुम्बर, खीरे जैसा होता है इसलिए समुद्री खीरा भी नाम दिया गया इसको। अब खीरे पे भी आप देखते हो छोटे छोटे कांटे जैसे होते हैं, तो इसका आकार भी वैसे ही होता है, तो सी कुकुम्बर के नाम से इसको जानते हैं। तो ये सब जितने भी जीव हैं वो इसी कैटेगरी में आते हैं, इकाइनोडर्माटा, जिसके शरीर पे कांटे होंगे इस प्रकार से, ठीक है। और यहां तक कोई क्वेश्चन कुछ भी? इसी के आगे हम फिर देखते हैं कि कुछ मछलियों के बारे में भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो वहां हम देखेंगे कुछ ऐसी मछलियां होती हैं जिसमें बोन्स नहीं होते, तो बोन्स नहीं होता तो हम उसको कॉन्ड्रिस्थाइस बोलते हैं। कॉन्ड्रिस्थाइस कहने का मतलब ये कॉन्ड्रो वर्ड कॉन्ड्रोलॉजी से आया हुआ है, जिसमें हम उपास्थियों का अध्ययन करते हैं। तो कुछ मछलियां ऐसी होती हैं जिसमें कांटे नहीं होते, तो उपास्थि मछली होती है, कॉन्ड्रिस्थाइस बोलते हैं। और ऑस्टिस्थाइस कहने का मतलब वैसी मछलियां जिनमें कांटे वगैरह होते हैं, ऑस्टिस्थाइस, ठीक है। तो ये इस प्रकार के मछलियां होती हैं जिसमें कांटे वगैरह होते हैं, हड्डी वाली मछलियां। ऑस्टियोलॉजी, कॉन्ड्रोलॉजी दोनों अलग अलग चीजें हैं। कॉन्ड्रोलॉजी मतलब उपास्थियों का अध्ययन, ऑस्टियोलॉजी मतलब हड्डियों का अध्ययन। लेकिन आपको उतने डिटेल में नहीं जाकर आपको सिर्फ ये जानना है इसके बाद क्या है, एक कॉर्डेटा संघ है और कॉर्डेटा फाइलम, जो कि हम नेक्स्ट क्लास में, जब इसकी दूसरी क्लास होगी आपको नेक्स्ट सैटरडे को, तो उस दिन मैं आपसे और भी बताऊंगा और उसमें प्लांट क्लासिफिकेशन भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा। तो आपके पास 2-3 मिनट है ये जानने के लिए, ये पूछने के लिए, और कुछ डाउट वगैरह है तो आप पूछ सकते हो, या फिर आपको कैसी लगी क्लास। तो आगे हम कॉर्डेटा पढ़ेंगे, तो उसमें हम रेप्टाइल्स भी पढ़ेंगे, साथ ही साथ इसमें हम रेप्टाइल्स के अलावा मैमल्स भी पढ़ेंगे कॉर्डेटा में, फिर हम एम्फीबियंस भी पढ़ेंगे, उसी में हम इसमें एव्स पक्षियों के बारे में पढ़ेंगे। तो सारा का सारा चीज हम उसमें कॉर्डेटा संघ में पढ़ेंगे, जिसमें हम बोल सकते हैं या तो रीढ़ की हड्डी होती है, नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है, या फिर बैकबोन प्रेजेंट होता है।
चलिए, और कोई डाउट नहीं तो नेक्स्ट क्लास में फिर मिलते हैं, और फिर यहीं से फिर आगे कॉर्डेटा एक, क्योंकि अब इतने कम समय में फिर वो होगा नहीं, तो आगे की क्लास में फिर आगे यहीं से स्टार्ट करेंगे। और क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स का जो थोड़ा सा पार्ट है कॉर्डेटा, वो नेक्स्ट क्लास में हो जाएगा, और उसके साथ साथ क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट्स भी उसी दिन हो जाएगा आपका। तो आपका एक जो चैप्टर है इसमें किसी तरह की आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। और बार बार जब भी आपको कोई डाउट वगैरह हो, किस तरह का कोई प्रॉब्लम हो, तो आप फिर से इस वीडियो को देख सकते हैं। तो जो भी आप नए जुड़े हुए हैं Galaxy Classes को आप फॉलो करना बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे, और आप खुद भी जुड़ेंगे, थोड़ा बहुत शेयर भी कर देंगे, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारी पहुंच बनती रहे और आप भी धीरे धीरे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़ते रहें। तो आप यहाँ से बहुत सारे वीडियोस देख सकते हैं। साथ ही साथ Galaxy Classes की अपनी खुद की ऐप है, उस ऐप के माध्यम से आप फ्री टेस्ट सीरीज भी दे सकते हैं, उसमें करंट अफेयर्स भी आपको मिलेगा। साथ ही साथ इसके अलावा उसमें आपको जो क्लासेस वगैरह जो फ्री वीडियो है वो भी आपको मिलेंगी बहुत सारी क्लासेस की। और हो सकता है कि आपको जिस क्लास में डाउट वगैरह हो, ठीक है, जिस क्लास से या जिस टॉपिक वगैरह से डाउट हो उसी की वीडियो आपको मिल जाए, ठीक है, मतलब जिसकी खोज आप कर रहे हो वो यहाँ मिल जाए। तो Galaxy Classes ऐप भी आप डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर में जाकर, और इसका लोगो आपको पता ही है, दिखता भी है लोगो हर जगह, जहां भी आप सर्च करोगे तो उस लोगो को ही देखकर आपको पता करना है। नकली से सावधान, हमेशा असली अपनाएं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका बने रहने के लिए। Thank you.
Hello students, weekly mega quiz बहुत जल्द आपके साथ आ रहा है Galaxy Classes के यूट्यूब चैनल पर। तो आइए जानते हैं कि आप इस मेगा क्विज में कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। वीकली मेगा क्विज में पार्टिसिपेट करने के लिए सबसे पहले आपको एक छोटा सा टेस्ट देना होगा Galaxy Classes के ऐप के थ्रू, जिसमें से हम सेलेक्ट करेंगे टॉप 8 स्कोरर्स को। तो आइए जानते हैं कि टेस्ट कैसे दिया जाए। सबसे पहले Galaxy Classes की ऐप को अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, लॉगिन या साइन अप करिए। होम पेज पे क्विज के ऑप्शन पे क्लिक करिए and then after general studies के ऑप्शन पे क्लिक करिए। फर्स्ट पॉइंट आपका जो है वीकली मेगा क्विज टेस्ट जनवरी 25, आप स्टार्ट पे क्लिक करिए और टेस्ट देना शुरू कर सकते हैं। इस टेस्ट में टोटल 20 क्वेश्चंस होंगे जिसको आपको 8 मिनट में देना होगा। हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होगा और गलत क्वेश्चन पे निगेटिव मार्किंग भी रहेगी। ये टेस्ट 25 जनवरी को दोपहर 12 बजे से Galaxy Classes के ऐप पर लाइव होगा। इसके साथ ही आने वाले 24 जनवरी को यानी संडे को शाम 7 बजे वीकली मेगा क्विज का एपिसोड 1 Galaxy Classes के यूट्यूब चैनल पर लाइव होगा। आप भी लाइव खेल सकते हैं, क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हैं और जो दो स्टूडेंट्स लाइव और राइट आंसर्स देंगे उनको हम लकी ड्रॉ के थ्रू नेक्स्ट मेगा क्विज के लिए सेलेक्ट करेंगे। अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करिए। Thank you.
नमस्कार एस्पिरेंट, क्या आप खेलना चाहेंगे वीकली मेगा क्विज, जहां हर सवाल पर दिए जाएंगे 100 रुपये, यानी 5 सवाल आपसे पूछे जाएंगे और एक सवाल सही तो 100 रुपए का इनाम। तो डाउनलोड कर लीजिए गैलेक्सी ऐप। 25 जनवरी दोपहर 12 बजे एक टेस्ट लाइव की जाएगी। जितने भी स्टूडेंट इस टेस्ट को देंगे टॉप 8 स्टूडेंट को सेलेक्ट किया जाएगा और 24 जनवरी को हम first episode of weekly mega quiz competition लेके आ रहे हैं। इस लाइव क्विज को अगर आप देखते हैं और इसमें सही समय से सही जवाब देते हैं तो हम इनसे भी 2 स्टूडेंट को सेलेक्ट करेंगे, यानी कुल 10 स्टूडेंट को सेलेक्ट करके हम खेलेंगे episode 2 of weekly mega quiz competition. तो 24 तारीख को हमारा लाइव क्विज देखें और 25 तारीख को 12 बजे आप डाउनलोड करके टेस्ट दें। धन्यवाद।